भतीजे, प्रीलिम एग्जाम को सिर्फ एक महीना बाकी है, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही है ना? मॉक टेस्ट में क्या स्कोर बन रहा है?
अभी नहीं मामा जी, ये रिवीजन विवीजन पुराने ज़माने के लोगों का काम है। हम तो यूट्यूब पे हंड्रेड मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स देखेंगे और सारा हमारा रिवीजन वहीं हो जाएगा।
भाई अगर यूट्यूब पे कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक्स प्रिडिक्ट कर सकता तो खुद से ias क्यों नहीं बन गया? एड रेवेन्यू के लिए वीडियो क्यों बना रहा है? और ये तो बोर्ड एग्जाम नहीं है, ias एग्जाम है, ढंग से पूरी पढ़ाई करो। भतीजे कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई? Prelims के सारे सब्जेक्ट कंप्लीट कर दिए आपने?
नहीं मामा जी, लेकिन कोई टेंशन नहीं है। अभी टॉपर भैया का वीडियो आएगा यूट्यूब पे, वो सारे बता देंगे कि कौन से सवाल हमें करने हैं, कौन से टॉपिक्स हम छोड़ सकते हैं, क्योंकि पिछले तीन सालों में उन टॉपिक से क्वेश्चंस ही नहीं आए हैं।
अरे भाई उस हिसाब से एक ज़माने में geography, international relation, medieval history में से बहुत कम सवाल आए थे। फिर अभी आप 2023 का पेपर देखो, इतने सारे प्रश्न आए कि बर्बाद करके रख दिया सबको। तो ये सब टोटके मत इस्तेमाल करो, सारे सब्जेक्ट सही से खत्म करो तुम।
ज़्यादा समय नहीं लेते हुए सीधा कार्यक्रम शुरू करते हैं। So this is Unacademy boot camp. Boot camp का मतलब क्या कि थोड़ी पढ़ाई लिखाई की इसमें बातें होंगी। बाकी बेसिक चीज़ें आपको पता है, अभी फरवरी में नोटिफिकेशन आया, मई में prelims है और फिर सितंबर में मेंस वगैरह। साल 2003 में मैं कॉलेज में था, तो उस वक्त इंटरनेट थोड़ा कम था, तो ऐसे Seminar में बहुत अटेंड करता कि कुछ जानकारी मिले, जो कभी मिली नहीं, क्योंकि उधर सिर्फ और सिर्फ ये शेरो शायरी, फालतू की मोटिवेशन और सिंड्रेला स्टोरी चले। घर आके मम्मी पापा को बोलना कि क्या तुम चार चीज़ सीखे आए कि एग्जाम में ये पढ़ना है या ये कुछ है, कुछ पता नहीं चले। उसके चलते क्या wrong type of people are getting, कि जिसकी मेहनत नहीं हो वो भी फॉर्म भरे, बस अपना उसको दिखाया गया, उसमें कोई फ़ायदा नहीं। तो आज अपना जो कार्यक्रम है उसमें सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई की बात है। पूरा दिन आप यहाँ बैठ के पढ़ेंगे आज, और, अ, भोजन की भी, लंच की भी unacademy की तरफ से व्यवस्था है, तो कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं। तो पूरा दिन आपको सिर्फ पढ़ाई करनी है, और आप एक दिन अगर स्पेंड कर सकते हैं, that automatically means आप पूरा दिन अगर पढ़ सकते हैं तो वो दिखाता है कि आप में UPSC की सीरियसनेस है, तो अपने हाथ में कुछ सफलता आ सकती है। तो अलग-अलग टीचर्स अपने अपने विषय के बारे में कुछ नए टॉपिक्स खास पढ़ाएंगे। मैं Economy से शुरुआत करता हूँ। Economy के अंदर एक तकलीफ ये है, it is just like coffee. Coffee के बारे में बोला जाता है it is an acquired taste, मतलब पहली बार कड़वी लगे फिर स्वाद लग जाए और धीरे-धीरे आदत लगती है। डे वन से आपको मज़ा ना आए। अब कुछ लोग कहेंगे नहीं मैं तो पूरी ज़िंदगी कॉफ़ी मुझे पसंद ही नहीं है, तो उसका कारण ये है कि आपको किसी ने अच्छी कॉफ़ी पिलाई नहीं है, इसलिए आपको वो पसंद नहीं। तो Economy में भी वही बात है, आपको किसी ने ठीक से स्वाद नहीं दिया, इसलिए हमेशा आप हेट करते रहे उससे। तो आज अपना जो ये economy refresher overview of all topics theory and current, ये मेरा कार्यक्रम है, इससे दो काम होने हैं। जो नए स्टूडेंट्स हैं उनको स्वाद मिले कि भाई ये खराब सब्जेक्ट नहीं है, इसमें मज़ा आता है, पढ़ लेते हैं। तो फ्रेशर्स वो सब्जेक्ट का एक टेस्ट डेवलप करेंगे। जो आप में सीनियर प्लेयर्स हैं जो ऑलरेडी एक दो अटेम्प्ट दे चुके हैं, उनको यहाँ पर क्या फिर मिलेगा कि टॉपिक वाइज priority, अब जितने ये तीन चार महीने बचे हैं तो रिवीजन मेरा क्या फ्लोर है, मुझे कितने टॉपिक्स पे क्या ध्यान रखना है, दोनों को मिले और हम टॉपिक भी पढ़ेंगे। अब एक दो डिस्क्लेमर, ऐसा ऑडिटोरियम में जब एलसीडी प्रोजेक्टर पे पढ़ते हैं तो मैं बहुत छोटा-छोटा फिर इसमें फॉन्ट से डिटेल ज़्यादा डालूंगा तो आखिरी बेंच में जो विद्यार्थी हैं उनको मज़ा नहीं आए, इसलिए मैं आपको ब्रॉड स्ट्रोक्स में चीज़ें बताऊंगा। और टाइम लिमिट भी होती है तो बहुत सारे टॉपिक नहीं, सिग्निफिकेंट टॉपिक्स हम कवर करेंगे। इसका मतलब ये नहीं बाकी सब छूट गया तो क्या, don't worry. ये दिल्ली में अपना बूट कैंप आज हुआ, ये रविवार है। मंगलवार से मेरी पूरी एक फ्री सीरीज चल रही है जो हर साल आती है, win 24, उसका लेक्चर वन रात नौ बजे, और ऐसे समझिए छः आठ और लेक्चर होंगे ढाई ढाई घंटे के, तो उस हिसाब से जो भी और बारह पंद्रह घंटे की और पढ़ाई, हैंड आउट उसके भी पचास सौ पेज के, वो सब फ्री में चलता है, तो आपको अपडेट्स मिलते रहे। बाकी फुल लेंथ कोर्स वो बाईस गुरुवार से भी शुरू हो रहा है। अब सबसे पहले तो जो लोग नए हैं उनको ये समझना है कि पेपर पहले से बहुत टफ हो गया है। अब जानते हैं सौ प्रश्न होते हैं, दो दो मार्क के, तो दो सौ प्रश्न, दो सौ मार्क हो गए। कट ऑफ कितना रहता है जनरल कैटेगरी का, करीब अट्ठासी से बानवे। पिछले तीन साल की मैं बात करूं तो उसका एवरेज हम निकालें तो करीब नब्बे मार्क आते हैं। नब्बे mark out of two hundred marks for general category. इसका मतलब क्या, आपके पैंतालीस क्वेश्चन तो मिनिमम करेक्ट होने चाहिए। असल ज़िंदगी में क्या फिफ्टी सिक्सटी आप करते हैं, कुछ गलत होते हैं, नेगेटिव वगैरह करके आपका सीन बनता है, तो मिनिमम पैंतालीस की नॉलेज होनी चाहिए। तो आप समझो आपके पास एक पौंडे तालाब है, उसमें पैंतालीस लीटर आपको पानी भरना है। अब प्रश्न पैंतालीस लीटर कैसे भरेंगे? ज्योग्राफी एनवायरनमेंट तीस सवाल कुछ पूछे जाए कुल मिला के, उसमें से मान लो पंद्रह अपने हम अटेम्प्ट कर पाए सही तरीके से। पॉलिटी पंद्रह सवाल पूछे जाए, दस हम ठीक से कर पाए। Economy मान लीजिए Economy गवर्नमेंट स्कीम सब कुछ मिला के कुछ अठारह क्वेश्चन हो, उसमें भी दस अपने हो पाए। तो ये जो तीन कोर सब्जेक्ट है, एक दो तीन, उसमें से अपने थर्टी फाइव क्वेश्चंस निकले। आपको ज़्यादा निकलते हैं पर असल में हम जो टिक कर सके, असल ज़िंदगी की मैं बात करूं तो अभी भी फोर्टी फाइव करने के लिए टेन एक्स्ट्रा चाहिए। वो टेन किधर से आएंगे? History, science, tech, sports, awards वगैरह जो भी बाकी मिसलेनियस चीज़ें पूछी जाती हो। तो इस वास्ते अगर आपको ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट, पॉलिटी और Economy से नफरत है या मज़ा नहीं आता, डिसलाइक है, तो फिर आपका काम नहीं हो सकता, क्योंकि बाकी सब्जेक्ट में उतने मार्क खींचना मुश्किल है। इलेक्शन करीब आ रहे तो मोदी जी कोई सारे पाँच सौ सीट में तो प्रचार करने नहीं जाएंगे, उनको लगता हो कि यहाँ मेरा ज़्यादा दबदबा है, कुछ निकल के आएगा, then he will do. So now starting with economy. Economy में तीन चीज़ होती है, एक है थियरी। थियरी का काम प्रीलिम में, मेंस में बहुत कम है।
अब यहाँ पर ठीक है, ऑफकोर्स कोर्स वगैरह तो चलते हैं, आपको खुद से भी ख़त्म करना हो, वेरी इजी सॉल्यूशन, तमिलनाडु या महाराष्ट्र की टेक्स्ट बुक इलेवन ट्वेल्व की Economy की देखो, एनसीईआरटी नहीं देखो तो भी चल जाए। बहुत अच्छे से उसने दिया, इवन लेटेस्ट टॉपिक भी दिए, खासकर महाराष्ट्र की टेक्स्ट बुक मैंने देखी, मज़ा आ गया कि उन्होंने जैसे कि राज्य सरकार ने ये सोच के रखा हो कि हमारे बच्चे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ज़्यादा निकलने चाहिए, उस माइंडसेट से उन्होंने वो बुक्स तैयार करी। तो बाकी सब्जेक्ट में ऑफकोर्स एनसीईआरटी अच्छी है, अपन जहाँ तक Economy की बात है, Economy इलेवन ट्वेल्व एनसीईआरटी पर नहीं मज़ा आएगा, इधर से पढ़ो खुद सब आपको आ जाए। This is one thing. फिर आते कंटेम्पररी इश्यूज, आज़ादी के बाद का। अब आज़ादी के बाद का तुरंत वाला कोई खास फाइव ईयर प्लान वगैरह पूछने का रिवाज चला गया। फिर 1991 के नरसिम्हा राव के एलपीजी रिफॉर्म्स, वो भी प्रीलिम में मतलब कंसेप्चुअल एक आध दो क्वेश्चन आते हैं, बाकी वो भी बहुत ज़्यादा उपयोगी नहीं। 2007 में अमेरिका में सबप्राइम क्राइसिस आई और उसके बाद इंडिया के अंदर भी जो कंपनियां बैठ गई, बैड loan की तकलीफ हुई, वो थोड़ी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग उसके बाद का ज़माना क्या चला। और उसके बाद मोदी सरकार आई तो 2014 और उसके बाद क्या चला, कौन-कौन सी योजनाएं, कौन-कौन सी नीतियाँ हैं, जीएसटी से लेके सब कुछ। तो ज़्यादा अपनी हैवी लिफ्टिंग कहाँ पर होती, कंटेम्पररी इशू में। मैं प्रीलिम की बात करूँ चौथे नंबर पे, पोस्ट 2014। तो देखिए मैंने ऊपर रेटिंग दिया है फिल्मों जैसा कि थियरी को मैंने थ्री स्टार दिया है, क्योंकि थियरी में से कुछ सवाल आसान आते हैं, करेंसी एक्सचेंज, monetary policy, महंगाई से लड़ना है क्या करोगे, जो मैनेज हो जाते हैं, तो इसको हम थ्री स्टार में देता हूँ फाइव में से। कंटेम्पररी इशू भी ऐसे 2014 से लेके अब तक आपको पता, उसमें भी ठीक ठाक अपना कुछ निकल के आए। Current affairs जिस पे लोग छाती पीटते रहते हैं, उसको मैंने सिर्फ वन स्टार दिया है, मतलब लास्ट वन ईयर का current affairs, उसमें इतना मज़ा नहीं है। तो हमेशा ये याद रखना है, पूरा दिन मतलब आप उसका लेके मत बैठे रहो। देखिए सौ सवाल हैं, पिछले एक साल के कितने होंगे सवाल, ग्यारह से पंद्रह, उसके अंदर भी असल में ठीक हुए हैं तो चार पांच मुश्किल से होते हैं, वो भी बेस्ट के सिनारियो में। एग्जाम खत्म होने के बाद सब लोग अपने स्क्रीनशॉट दिखा दे, देखो मैंने पढ़ा था, मेरे मैगजीन में था, अपन उतना याद नहीं रहता, तो प्रैक्टिकली इतना ही पॉसिबल है। तो इसलिए लास्ट वन ईयर का current affairs की छाती पूरा दिन मत पीटो, that is one thing. अभी Economy एज अ सब्जेक्ट के अंदर हम उतरे तो क्या पढ़ना होता है। Economy के अंदर दो बड़ी चीज़ें, मैक्रो इकोनॉमिक्स, बृहद स्तर पे पूरे देश की जीडीपी, इंपोर्ट एक्सपोर्ट वगैरह क्या है, और बहुत सारे और भी आया, कितना टैक्स में पैसा आया वगैरह, उसको मैंने फोर स्टार दिए। मतलब उधर आप जितनी हैवी ड्यूटी हैवी लिफ्टिंग करोगे आपका फायदा है एग्जाम में। फिर आता है microeconomics. माइक्रो मतलब सूक्ष्म स्तर पे एक एक कंपनी, एक एक फैमिली का क्या सप्लाई डिमांड इलास्टिसिटी है, मैंने उसको एक स्टार ही दिया है। उसका कारण कि पिछले बारह साल में सिर्फ दो ही सवाल आए, बाकी कुछ आया नहीं है।
2012 से लेके 2023 तक निकालो, सिर्फ दो बार प्रश्न माइक्रो इकोनॉमिक्स से आए हैं, तो उसको नहीं अभी करना है। हो सकता है वो पूछ भी सकते हैं, पर आप समझो मई में अगर एग्जाम है तो उसके दो तीन वीक पहले देख लेना थोड़ा, जितना याद रहे ठीक है, अदरवाइज छोड़ो उसको, that is not the main thing. अब बाकी की जो Economy, जो मैक्रो इकोनॉमिक्स है, उसमें हमको क्या करना है। पहला pillar money banking finance insurance, करीब पाँच छः सवाल आते हैं, उसमें से तीन सवाल अपने हो जाए, इतनी तो मेहनत हो सकती है। ये मेरी मेहरबानी है या मेरी एक्सपर्टीज ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ, आप कहीं से भी पढ़ के जाओ, खुद से पढ़ो, किताबों से, कोचिंग से, इतना हो जाता है if you are sincere enough. तो इसको मैं बोलूँ फाइव स्टार की, इसको आपने खास लेफ्ट राइट करनी है। पर आप समझो तीन सवाल निकालने तो हो सकता है आपको तीन सौ पेज पढ़ने पड़े। ये लोग समझते नहीं कि जो चीज़ मेहनत भी तो मांगेगी ना। अगर लक्ष्मीकांत 800 पेज की किताब है, दस सवाल सॉल्व हो सकते, इसका मतलब आपको 80 पेज पढ़ोगे तब जाके एक सवाल आता है ना, और बाकी सब्जेक्ट इतने आसान नहीं है। तो Economy में आप अगर 300, अ, पेज पढ़ के जाओ और तीन सवाल निकलते हैं तो सौ, सौ पेज आपको पढ़ने पड़े, हाँ तो पढ़ने पड़ेंगे, that is part and parcel, तो वो करो। दूसरा प-, पिलर बजट टैक्सेशन वगैरह। अब सुकून से पिछले दस बारह पंद्रह पच्चीस साल का देखो, हर साल एक तो सवाल आता नहीं, और आता है तो एक आध सवाल आता है, बहुत खींच के दो सवाल आए कि बजट का कुछ पूछे, टैक्स का कुछ पूछे, ब्लैक मनी का कुछ पूछे, तो पूरा दिन उसमें लगा नहीं रहना है, उसको थोड़ी कम अहमियत आप दे सकते हैं। तीसरा होता है इंटरनेशनल ट्रेड, करेंसी एक्सचेंज वगैरह। यूजुअली इसमें क्या होगी, सपोज तीन सवाल आए, उसके अंदर एक आध होता है वो थियरी टाइप का, वो आसानी से हो जाए, एक आध होता है वो रैंडम कुछ पूछे, ये वाला इंपोर्ट एक्सपोर्ट पाँच है उसमें कौन ज़्यादा कम है वगैरह। कुछ बार एफ डी आई के एडवांस चीज़ें पूछे मुश्किल हो जाता है, बट एक आध तो सवाल आराम से हो जाए if you are sincere enough. फिर pillar four sectors of economy, agriculture, manufacturing, service sector, GDP, inflation वगैरह। मॉडरेट लेवल में बोल सकता हूँ कि इसको तीन या चार में स्टार दूँ आउट ऑफ फाइव स्टार, अहमियत प्रीलिम के रूप में। पिलर फाइव होता है इंफ्रास्ट्रक्चर, पिलर सिक्स है ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट। ये भी सब हिट एंड मिस केस है। वो ऐसा एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह में हर साल सवाल आए नहीं, आए एक आध तो वो या तो एकदम रैंडम हो या ईजी हो। ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट भी ऐसा, कुछ बार ऐसा कि दो तीन सवाल पूछ ले गवर्नमेंट स्कीम के, कुछ बार कुछ नहीं पूछे। आजकल ज़्यादा पूछना चालू किया है, पर स्कीम के माइक्रोस्कोपिक छोटी छोटी वो बारीक चीज़ें पूछते हैं। तो ये कुल मिलाकर अपने छः, अ, पिलर्स हुए। अब जल्दी से एक एक पिलर के अंदर कुछ बड़ी बड़ी चीज़ें समझते हैं ताकि जो नए बच्चे उनका टेस्ट स्वाद बैठ जाए उसमें, और जो पुराने उनको पता चले हाँ भाई ये थोड़ा ध्यान में देख के जाता। तो pillar one money banking finance insurance, उसमें क्या fiat money, legal tender, UPI, central bank digital currency, ये कुछ चार पांच चीज़ें आपको खास ध्यान में होना चाहिए। देखिए अब थियरी पढ़ने बैठे तो क्या होगा, पैसों की उत्क्रांति कैसे हुई। पहले बार्टर सिस्टम थी, मैं आपको टमाटर दूं आप मुझे गेहूं दीजिए। फिर मेटल कॉइन आए, पेपर करेंसी आई, plastic money, credit card, debit card वगैरह, फिर डिजिटल करेंसी, बिटकॉइन वगैरह आया। तो ये सब वो संदीप महेश्वरी साहब के शब्दों में कहे तो आसान है। आसान है अगर आप तमिलनाडु महाराष्ट्र कोई भी इलेवन ट्वेल्व की टेक्स्ट बुक देख लो, एनसीईआरटी नहीं, तमिलनाडु या महाराष्ट्र, आसान है, आप कर सकते हैं। ये हो गया। फिर नया क्या चल रहा है, फियाट मनी लीगल टेंडर, वैसे थियरी का टॉपिक, लेकिन ये 2000 की नोट के चलते वापस चर्चा में आया। वो बात ऐसी है, कोई ऐसी करेंसी जिसको कोई सरकार, सेंट्रल बैंक, राजा रानी इशू करे कानून के पावर से, तो उसको बोलते हैं फियाट मनी। फियाट मतलब लीगली बाइंडिंग कमांड। तो पाँच सौ हज़ार के जो नोट थे पुराने, वो फियाट मनी था, हाँ। ये 2000 का नोट है, वो फियाट मनी था, हाँ। फिर दूसरा कंसेप्ट होता है लीगल टेंडर, मतलब आप बैंक में उसको डिपॉजिट करो, आपने कोई loan लिया था उसका रिपेमेंट करो, तो बैंक उसको स्वीकार करना ही पड़े, मना नहीं कर सकता। तो पाँच सौ हज़ार के नोट तो आप जानते हैं बैन है, तो उसको हम लीगल टेंडर नहीं बोल सकते। 2000 के नोट का याद रखना है कि भाई आरबीआई उसको सर, सर्कुलेशन में से हटा रहा है, लेकिन अभी भी वो लीगल टेंडर है, ऐसा आरबीआई ने बोला है। तो उसका आप स्वीकार करो कि भाई ये जो 2000 का नोट है वो फियाट मनी भी है और लीगल टेंडर भी है, वो विड्रॉ हो रहा है करेक्ट, पर वो अभी भी लीगल टेंडर है। आप आरबीआई की खुद की वेबसाइट पे जाओ, इवन फरवरी में फिर से चेक किया, उन्होंने यही कहा कि it is withdrawn but will continue as legal, legal tender. अब Economy में एक चीज़ ये है कि भाई जो कोई फैक्ट है तो आपने बस उसको स्वीकार करना है और याद रखना है, फिर झंडा नहीं उठाना है कि ये ऐसा क्यों है, ऐसा ही है। That is economy. RBI governor एक रुपए के नोट पे साइन नहीं करता क्योंकि उस पे फाइनेंस सेक्रेटरी करता है जो ias ऑफिसर यूजुअली होता है। अब ऐसा क्यों है, वो कानून में कॉइनेज एक्ट अलग है, आरबीआई एक्ट अलग है, तो स्वीकार करो, आगे बढ़ो। उसमें फिर ये ऐसा क्यों वैसा क्यों है, तो पार्लियामेंट कानून क्यों नहीं बदल देता, आरबीआई गवर्नर इस पे केस क्यों नहीं कर देता, सरकार एक रुपए के नोट को डीमोनेटाइज क्यों नहीं कर देता। ये सब ऐसे सड़क का सांड जो इधर उधर उसका दिमाग भटक रहा है। जो रेस का घोड़ा होता है उसको पता होता है मुझे एग्जाम के लिए इतना रटना है और मुझे आगे बढ़ना है, तो वो आप एक थॉट प्रोसेस डेवलप करो। उसके बाद का मुद्दा था यूपीआई। एक ज़माने में यूपीआई समझाने में मुझे बहुत दिक्कत आती थी, उसका कारण क्या, लोग असल में उसको यूज़ नहीं करते थे। लेकिन आजकल आप सब जाने, वो स्कैन किया, पे किया, सीधा अपने बैंक अकाउंट से पैसा कट हो जाता है, अब पिन नंबर होता है वगैरह, तो वो आप समझते हैं। लेकिन उसमें आगे पीछे बहुत सारी और एडवांस चीज़ें भी चल रही है, नए अपडेट्स आ रहे हैं, वो फ्री में ही हम सब पढ़ लेंगे win 24। आज मैं कवर नहीं कर रहा हूँ क्योंकि अपने पास टाइम लिमिट है। अब जैसे कि नॉर्मली आपको क्या पिन नंबर देना पड़े, कुछ बार ऐसा होता है कि बैंक का सर्वर डाउन और आपका काम नहीं हो यूपीआई से, तो उसके लिए आया यूपीआई लाइट। वो ऐसा कि अलग से आप मोबाइल ऐप में दो हज़ार रुपये ऐड कर दो और उसमें से पाँच सौ पाँच सौ रुपये आप स्पेंड करो, उसमें ये सर्वर डाउन है और पिन नंबर चाहिए, वो सब मगजमारी नहीं।
फिर ये चला विदेशों में भी यूपीआई यूज करते हैं, तो उसके वास्ते अब जैसे अदानी यूएई या कहीं से ऑयल गैस इंपोर्ट करे तो डॉलर में पे करे, दिरहम में पे करे, कौन सी करेंसी? तो उसमें बोला नहीं सीधा यूपीआई से पे कर दो और रूपी करेंसी में पे कर दो, और यूएई सरकार ने बोला हमको मंजूर है। तो इसे हम क्या कहते हैं, लोकल करेंसी सेटलमेंट सिस्टम। उल्टा भी सही है कि अगर यूएई का इंपोर्ट का, यूएई से जो आदमी इंपोर्ट कर रहा है कि इंडिया की हमको चाय मंगवानी है और वो यूपीआई जैसा उनका ऐप है आईपीपी, उसमें वो दिरहम करेंसी लोकल करेंसी से पे करे, हम स्वीकार करेंगे, तो ऐसा सब अग्रीमेंट किया। तो ये सब क्या हुआ कि सपोज लास्ट वन ईयर का current affairs है, ये काम का है हाँ, पर छाती पीटनी इस पे नहीं, जो मैंने आपको बताया कि उसका कॉस्ट बेनिफिट एक हद से ज़्यादा नहीं। फिर मुद्दा चला कि आजकल पेपर करेंसी नहीं डिजिटल करेंसी होनी चाहिए, तो कुछ private computer programmers, nerds, geeks, hackers ने अपने से बनाई, जैसे बिटकॉइन है, डॉज कॉइन वगैरह। उसके बारे में UPSC निचोड़ के पूछ चुकी है पिछले तीन चार साल में। फिर अब UPSC का ध्यान गया, हाँ भाई अब तो सरकार और आरबीआई भी चाहती है कि हम भी डिजिटली अपना पैसा जारी करें, तो उसको क्या कहेंगे, सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी यानी सीबीडीसी। इसके प्रयोग 2022 से चल रहे हैं, अभी थोड़ा और एडवांस लेवल में वो आगे बढ़ रहे हैं। इसमें कुछ कंसेप्ट समझने आपको। देखिए, आप अगर कैसीनो में जुआ खेलने जाएंगे तो आप क्या कहेंगे, उसको रुपया डॉलर देंगे और सामने कैसीनो वाला आपको ऐसे रंग बिरंगे प्लास्टिक के टोकन या चिप देता है, फिर आप उससे उधर जुआ खेलेंगे। अगर आप जीत गए तो जो भी आपके पास ये टोकन्स हैं वो उसके कैशियर को आप देंगे और फिर उसके सामने वो आपको असली पैसा देता है, फियाट मनी लीगल टेंडर आपको देता है। इन अदर वर्ड्स, ये जो आपका फियाट मनी लीगल टेंडर है, जब आप कैसीनो के अंदर ले गए तो प्लास्टिक के टोकन में उसको रिप्रेजेंट किया गया कि देखो तुम ये सब रोकड़ा एक एक लेके छुट्टे वगैरह नहीं, ये उधर पड़ा है, अब तुम प्लास्टिक के पैसों से इधर खेलो, अपनी ये जो भी इतना सैंड बॉक्स बना दिया उसके अंदर हम खेलेंगे। उसी प्रकार से ये जो पेपर करेंसी है उसके प्रतिरूप या टोकन के रूप में ये जो आरबीआई ने सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी यानी ई और ऐसा रुपया का साइन ये जारी किया है। तो सीबीडीसी क्या है याद रखना है एमसीक्यू में, it is a digital token, digital token that represents legal tender under RBI act. जैसे कैसीनो के अंदर प्लास्टिक का टोकन रुपये को प्रतिबिंबित करता है, ऐसा ये आरबीआई का सीबीडीसी वो असल करेंसी को प्रतिबिंबित करता है, ऐसा ये डिजिटल टोकन है और इसको आरबीआई एक्ट में जारी किया गया है। फिर क्या हुआ कि अभी ट्रायल करने हैं तो आप जानते हैं नॉर्मल एसबीआई का कोई यूपीआई टाइप का ऐप हो, योनो ऐप, तो उससे आप यूपीआई वाले कोड स्कैन करके जो भी आपने पे किया, दूध दही कुछ खरीदा। अब इनको ई रूपी का ट्रायल करना है तो इन्होंने अलग ऐप बनाया, एसबीआई वगैरह बड़े बैंकों ने, तो आपने वो अलग ऐप इंस्टॉल करना पड़ता है और उससे आप उसे यूज़ करते हैं। तो क्या होगा कि नॉर्मल यूपीआई वाले जो कोड हैं उसको वो स्कैन नहीं कर सकता, क्योंकि उसका समझो आर्किटेक्चर कोडिंग सब अलग है। फिर आरबीआई ने कहा नहीं अभी धीरे धीरे इसको इंटीग्रेट करते हैं। तो अब ऐसा है कि ये ई रूपी या सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी वाले जो ऐप्स हैं उसमें भी आप यूपीआई वाले कोड स्कैन करके आपको नॉर्मली दूध दही छाछ कुछ खरीदना हो कर सकते हैं। पूरे भारत में नहीं हुआ, कुछ सिटी में पायलट चल रहा है। तो इसको हम बोलते हैं इंटरऑपरेबिलिटी हो गई। इंटरऑपरेबिलिटी का मतलब क्या कि आप समझो डिश टीवी का रिमोट से टाटा स्काई नहीं चलेगा, टाटा स्काई के रिमोट से डिश टीवी नहीं चलेगा, पर अगर दोनों से चल जाए तो हम कहें हाँ इंटरऑपरेबिलिटी है। तो ऐसा अब धीरे धीरे हो रहा है। तो ये भी एक बड़ा मुद्दा आजकल चलता है। फिर बड़ी एक चीज़ चली इसमें, आप कभी भी बैंक में पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो आपको सेविंग इंटरेस्ट मिलता है, लेकिन अगर आपने वॉलेट में कैश रखा है तो बैंक वाला आपको उसका तो ब्याज नहीं देगा, कॉमन सेंस की बात है। उसी तरह ये जो सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी है उसमें भी ये कहा गया कि देखो ये बैंक में नहीं है, ये तो तुमने अपने स्पेशल एसबीआई के ई रूपी ऐप या जो भी दूसरे बैंकों के ऐप है उसमें रखा है और फिर वहां से आपने इसको यूज करना है। तो वो ऐसा विजुलाइज करो कि वो भी पैसा आपकी जेब में है, वो बैंक खाते में नहीं है, आपके जेब में जो मोबाइल है मोबाइल के वॉलेट के अंदर उसका डिजिटल टोकन पड़ा है। तो बैंक वाले बोलते हैं हम इस पर भी ब्याज नहीं देंगे। सो यस, मतलब central bank digital currency is non interest earning, वो ब्याज नहीं देती। ये सब याद रखना है, क्यों एग्जाम के लिए फीचर्स पूछते हैं। प्रोग्रामेबल भी इसको किया गया कि स्कूल वाला स्कॉलरशिप दे और कहा जाए इससे तुम बुक ही खरीद सकते हो तो पिज्जा के लिए पे नहीं कर सकते, ऐसा प्रोग्रामेबल ये है। खैर तो मुझे आपको जो स्वाद देना fiat money, legal tender, UPI, CBDC, ऐसी ऐसी कुछ चीज़ें Economy में आते हैं जो फ्रेशर हैं वो समझे कि एक फ्लो में एक स्ट्रक्चर के साथ आप चलें तो पहले पिलर की एकदम शुरुआती बातें हुई। उसके बाद आती है monetary policy, liquidity overhang, ICRR वगैरह कुछ current affairs टॉपिक चले, वो क्या है। आरबीआई जो बना है उसको monetary policy कहते हैं, सरकार जो बना है उसे फिजल पॉलिसी या राजकोषीय नीति कहते हैं। monetary policy या मौद्रिक नीति में क्या टारगेट है कि देखो भाई महंगाई को टू टू सिक्स परसेंट से ज़्यादा बढ़ने मत देना, और वो काम हो जाए तो फिर जीडीपी ग्रोथ को कैसे बेहतर किया जाए उसके लिए आप loan थोड़े सस्ते रखना। और भी फीचर्स हो सकते हैं, लेकिन वो फिर फिजल पॉलिसी टारगेट करे सरकार की हम इन्वेस्टमेंट कैसे बढ़ाएं, लोगों का कल्याण कैसे करें वगैरह वगैरह। तो मेन चीज़ होती है यहाँ पर monetary policy अभी के चर्चा में कि मान लीजिए ऑनियन पाँच रुपये से पचास रुपये से डेढ़ सौ रुपये के हो गए, तो इसे हम क्या कहें, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है। अब महंगाई से बढ़ना है, क्या करे आरबीआई कि loan महंगे कर दे ताकि पैसे जो पब्लिक शॉपिंग में इस्तेमाल करती हो, नया नया कुछ काम करती हो, वो थोड़ा कम हो जाए डिमांड। डिमांड कम हो जाए तो ऑटोमेटिकली दुकानदार ग्राहक के लिए भाव कम कर देगा, तो वापस भाव कम हो जाएगा, इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ जाएगा। अब इसके वास्ते आरबीआई के अलग अलग टूल्स होते हैं, सीआरआर, एसएलआर, रेपो रेट वगैरह। बेसिकली उसमें करने की कोशिश ये होती है कि कुछ करके आप मनी का सप्लाई कम कर दो, ये नीचे आ जाए तो अपने आप जो loan है वो महंगे हो जाएंगे। कोई भी चीज़ का अगर सप्लाई कम हो तो महंगा हो जाता है, तो रुपये का सप्लाई कम हो गया तो रुपया महंगा हो जाएगा, इन the sense कि loan महंगे हो गए। तो उसके सब खेल चलते रहते हैं। अब उसमें थियरी में कई बार यूट्यूब पे पढ़ा चुका हूँ, अब देख लेना, एक ही बात है। कुछ नए कंसेप्ट जो हमें समझने हैं। देखिए आपने बैंक में पैसा डिपॉजिट किया आपको बैंक फाइव परसेंट ब्याज दे रहा है, वही पैसा उसने किसी को loan में दिया, उस पर bank nine percent interest charge कर रहा है। तो बीच में जो है वो बैंक का प्रॉफिट है कितना, फोर परसेंट। अब ये जो फोर परसेंट है इसे हम क्या कहेंगे, net interest margin, net interest margin. अभी तकलीफ ये हुई कि पहले मान लीजिए लोग पाँच सौ रुपये के नोट डिपॉजिट करते थे और बैंक वाला उसको घुमाता, अदानी कहे मुझे पाँच सौ का loan चाहिए, सिस्टम स्टेबल थी। फिर आप जानते हैं पिछले साल ये दो हज़ार के नोट को विड्रॉ करना चालू किया, तो जनता ने ये दो हज़ार भी डिपॉजिट करना पड़े। और मैंने आपको बताया ये अभी भी लीगल टेंडर है तो बैन तो हुआ नहीं। और ये तो फिर क्या होगा, बैंक के अकाउंट बुक में दो हज़ार का नोट दो हज़ार में नहीं, वो तो यूनिट के हिसाब से दिखना चालू करे, तो वो तो ये भी कहे तो पाँच सौ का चार है। तो अब बैंक के पास क्या बहुत ज़्यादा पैसा विपुल मात्रा में बढ़ गया डिपॉजिट में। इस चीज़ को हम कहते हैं लिक्विडिटी ओवरहैंग। लिक्विडिटी ओवरहैंग ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि फिर बैंकर ने क्या करना पड़े कि ये सारा पैसा तो पड़ा पड़ा है, मैं क्या करूं, मुझे तो loan में देना है। अब अदानी कहे भाई मुझे दो हज़ार का loan चाहिए ही नहीं, मुझे तो पाँच सौ का ही चाहिए था। तो उसको लुभाने के लिए फिर बैंक क्या करेगा, अपना loan इंटरेस्ट रेट सस्ता कर देगा। लेकिन loan सस्ता हो गया, पब्लिक दे धनाधन, फिर जो भी बाइक खरीदना है, कार खरीदना है, शॉपिंग करे, और जितनी डिमांड बढ़ जाएगी, अगर उतना प्रोडक्शन नहीं है तो फिर इन्फ्लेशन यानी महंगाई बढ़ जाएगी। So this is liquidity overhang problem. इससे लड़ने के लिए क्या किया जाए कि ये पाँच सौ का नोट आया वो तो बराबर है, पर ये जो दो हज़ार का नोट आया उसको लॉक करवा देना पड़े कि वो loan में घुमा नहीं सके आसानी से। उसके लिए आरबीआई लेकर आई एक टेम्पररी चीज़, उसको बोलते हैं आईसीआरआर। ये क्या है? नॉर्मली आप पैसा जो भी बैंक में डिपॉजिट करते हैं, आप जानते हैं उसमें से कुछ पैसा सीआरआर में लॉक हो जाता है कि सौ रुपये डिपॉजिट हुए तो साढ़े चार रुपये कुछ सीआरआर में लॉक हो जाएंगे। मतलब बैंकर ने आरबीआई में जमा करना है, आरबीआई उस पर कोई ब्याज नहीं देगा, आरबीआई अपना काम करता रहे। तो ये तो चल ही रहा था, बट मैंने आपको बताया टू थाउजेंड का नोट आ गया तो लिक्विडिटी ओवरहैंग हो गया। तो आरबीआई ने कहा ये तो बराबर है four point fifty percent C R R cash reserve ratio, लेकिन इसके अलावा ये जो तुमको दो हज़ार वगैरह के नोट्स आए उसके प्रपोर्शन में टेन परसेंट एक्स्ट्रा आईसीआरआर नाम की एक टेम्पररी चीज़ करते हैं। मतलब बैंकों ने जो भी डिपॉजिट आया उसका टेम्पररी टेन परसेंट और लॉक करवा देना होगा, आरबीआई में जमा करना होगा। That is incremental cash reserve ratio. उसके बाद जो सिंपल सी चीज़ें आती है कि अगर आरबीआई अपना रेपो रेट बढ़ा देता है, पहले फोर परसेंट था फिर कुछ के सिक्स पॉइंट फिफ्टी, इसका मतलब क्या, आरबीआई जो बैंकों को शॉर्ट टर्म में loan दे रहा है वो loan उसने महंगे कर दिए। तो बैंक वाले भी अपने हिसाब से अपने नीचे जो loan, car loan, bike loan सब दे रहे हैं वो महंगे कर देंगे, पब्लिक शॉपिंग कम करे, डिमांड कम हो, महंगाई काबू में आ जाए। तो दो हज़ार तेरह में ऐसा सब चला, करते करते सिक्स पॉइंट फिफ्टी पे रेपो रेट अभी चल रहा है। उसके अलावा और भी चीज़ें होती है monetary policy में, जैसे priority सेक्टर लेंडिंग की, गरीबों को loan का इतना पैसा मिनिमम फोर्टी परसेंट जाना चाहिए वगैरह। अमेरिका अपनी तरफ से करता है फेड टेपरिंग कि मैं अपने loan महंगे करूंगा क्योंकि अमेरिका में महंगाई से लड़ना है, और उसके चलते जो फॉरेन इन्वेस्टर में इंडिया ने फॉरेन इन्वेस्टर्स ने इंडिया में पैसे डाला हो, वो वो सब की समस्या होती है, वो लोग पैसा निकालना चालू करे वगैरह। अब ये सारी चीज़ें कोई चिंता करने की, ये तो मैंने सब फ्री में पढ़ा दिया है लास्ट ईयर। हर साल मेरी जो सीरीज़ होती है तो लास्ट ईयर win 23 सीरीज़ थी। 2023 के बाद इसमें कोई खास बदलाव है नहीं, ये जो है वही है। तो पुराने वीडियो देख लो, नया वीडियो देख लो, एक ही बात है। वो यूट्यूब पे आपको मिल जाएगा, अनस्टॉपेबल चैनल। ओके, तो मैं बात कर रहा था डिजिटल पेमेंट, हमने कुछ देखा central bank digital currency, monetary policy मैंने आपको स्वाद दिया, बाकी सब फ्री में बहुत कुछ है चैनल पे अनस्टॉपेबल, आप देखो। उसके बाद बात आती है banking issue, share market, pension, insurance. चुनिंदा इसमें बात करें, देखिए बैंकों का क्लासिफिकेशन कि कमर्शियल बैंक होते हैं, कोऑपरेटिव बैंक होते हैं, ये वो, फिर सब एनबीएफसी होती है, अलग-अलग काम करते हैं, कुछ शेयर्स के, कुछ पेंशन फंड्स, म्यूचुअल फंड्स वगैरह। इसमें क्या क्या चल रहा है, पेटीएम का अभी जो स्कैम या पे, पेमेंट बैंक बंद करने की बात है, पर उसके जो भी चार कोर मुद्दे होंगे, मान लीजिए कि आरबीआई ने अंडर बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 बोला है कि इसका तो बंद, बंद करना है अभी, और इसके अंदर ये चीज़ें हैं, और किसी का डिपॉजिट का पैसा अगर डूब जाएगा तो आप जानते हैं एक संस्था है DICGC, जो कि उसको अप टू फाइव लाख रुपीज़ का लॉस कवर हो जाएगा वगैरह से लेके जो भी बात है, उतना हुआ तो ख़त्म। फिर रोज उसकी बॉल बाय बॉल कमेंट्री देखनी नहीं है। कुछ वर्षों पहले कोऑपरेटिव स्कैम हुए थे, एनबीएफसी में स्कैम हुए थे, हालाँकि आजकल रेगुलेशन सब टाइट कर दिया है। अगर हम पीवाईक्यू देखें तो खास सवाल आते नहीं, और आते हैं तो वो ऐसा कि कौन किसका बॉस है, कौन किसका ओनर है, इस टाइप का जीके आता है, उस हिसाब की अपनी फोकस यहाँ पर रहनी चाहिए। तो मतलब I will not make this a matter of life and death कि मुझे जितनी ग्रिप monetary policy की थियरी पे होनी चाहिए उतनी इस पे हो नहीं हो, ठीक है। फिर तकलीफ आई बैड लोन्स की, वो अमेरिका में 2007 में क्राइसिस आई, उसके चलते इंडिया का बिजनेस डाउन हो गया और लोग loan नहीं चुका पाए वगैरह वगैरह, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स। उसको रिकवर करने के लिए दो कानून है, एक है सरफाइसी एक्ट जिसमें सीधी संपत्तियों की नीलामी हो जाएगी, auctioning of the assets and bank will recover the money, और दूसरा होता है इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड कि उसमें पहले मांडवली या मीडिएशन की कोशिश होगी कि भाई कोई नहीं, आप 10 साल का loan है 12 साल में चुका दो, 8% ब्याज था 7% दे दो वगैरह। So that is IBC code. अब आईबीसी कोड में पहले बहुत हार्ट इमोजी था, क्योंकि ये शायद 2016 में आया, तो शुरुआत में लगा कि इससे बहुत घी दूध की नदियाँ बहेंगी। फिर आजकल थोड़ा रिकवरी उसमें कम आ रहा है, तो एंटी टाइप की क्रिटिकल कॉलम्स भी चलते हैं। जो भी 5-7 मुद्दे हैं उतने याद रखने, फिर पूरा दिन इसको लेके नहीं बैठा रहना, क्योंकि इसकी भी एक हद से ज़्यादा उपयोगिता नहीं। अब फॉर एग्जाम्पल कोई व्यक्ति अगर इंसॉल्वेंट हो, दिवालियापन दिखा दे, तो वो चुनाव नहीं लड़ सकता, उसको सरकारी नौकरी नहीं मिल सकती। ऐसा सब जो भी संविधान में लिखा है, गवर्नमेंट रूल्स रेगुलेशन में लिखा है। पर जो कोई विलफुल डिफॉल्टर हो, जैसे विजय माल्या जिसके पास पैसा तो है पर वो loan चुकाता नहीं है, तो he is a wilful defaulter.
तो क्या वो इलेक्शन लड़ सकता है, क्या वो सरकारी नौकरी ले सकता है, इसके बारे में रूल्स क्लियर नहीं है। इलेक्शन कमीशन पे बैंकर एसोसिएशन प्रेशर डाल रहे हैं कि आप ऐसा बोल दो कि अंडर जो भी रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट ये लोग चुनाव का नॉमिनेशन नहीं फाइल कर सकते, पर इलेक्शन कमीशन साइलेंट है। तो ऐसे छोटे छोटे मुद्दे भी चलते रहते हैं, पर एक हद से ज़्यादा इसमें लेफ्ट राइट करने का प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत फायदा होता नहीं। खैर तो मैं कहूँ ये जो burning issue in banking sector में, क्या बैंकों का क्लासिफिकेशन, एनपीए, बैड loan वगैरह की समस्या, कुछ स्कैम्स, पुराना देखो नया देखो, कोई खास नए अपडेट्स ने क्या, पेटीएम का स्कैम नया, और तो क्या, ऐसे छोटे मुद्दे मुद्दे चलते रहते हैं। आपको लगे बहुत कोई ये छोटा छोटा सब हो रहा है, but that is not really important for exam जब आप पुराने पेपर देखें। फिर मुद्दा आता है share market. Share market में मित्रों पिछले तीन चार साल से UPSC को खुजली मची है, सब एडवांस लेवल का पूछ रहे हैं जो असल में किताबों में दिया नहीं, मतलब जैसे बीटा का क्या मतलब है, इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड पे इनकम टैक्स चढ़ता है कि नहीं, रिटेल इन्वेस्टर एनडीएस ओएम नाम का आरबीआई के प्लेटफॉर्म से खरीदता है या कोई और है उसका स्क्रीन वाला प्लेटफॉर्म, तो थोड़ा जटिल हो रहा है। अब बात ऐसी है कि शेयर बाजार में जिस प्रकार के प्रश्न आ रहे हैं, मैं आपको बेसिक भी बताऊं तो भी एक घंटा जाए, एडवांस जो पढ़ना है वो बताऊं तो भी एक घंटा जाए। तो मेरी आज की टारगेट मैंने आपको बताई कि मैं आपको छः के छः पिलर की एक टेस्ट देना चाहता हूँ कि ये चल रहा है, इसमें इतना इतना ध्यान रखना, फ्रेशर को भी समझ रहे और जो सीनियर प्लेयर है उसको भी ध्यान रहे, तो इसलिए मैं इसमें जा नहीं रहा। Share market के अंदर भी ये जो अनस्टॉपेबल चैनल है, बहुत सारे मैंने वीडियो डाले हैं, स्ट्रक्चर तरीके से उसका पूरा एक हैंडआउट भी मैंने प्रिपेयर किया है। पहले करीब 50 पेजेस का था और अभी UPSC का जो एडवांस उसने पूछना चाहिए इसको 70 पेज का हो गया। तो इसमें भाई ये तो हकीकत है। अब पॉलिटी का एक सवाल आपको निकालना हो 80 पेज पढ़ने पड़े लक्ष्मीकांत का, ये भी सब ऐसी बात है, तो मेहनत तो करनी पड़ेगी। कुछ कोचिंग इंस्टीट्यूट में देखता हूँ शेरो शायरी मोटिवेशन ज्ञान ही करते हैं, और जब एग्जाम में बच्चे फेल होते हैं तो UPSC को ब्लेम करना चालू करें कि भाई ये तो एंटी मीडियम, एंटी हिंदी मीडियम है, दूसरे टीचर्स का हैंडआउट लंबा ये वो। मेरा ये कहना है पिछले तीन साल साल से पेपर तो टफ हो रहा है, तो कंटेंट अपडेट करके पढ़ाओ ना, ये कब तक आप दोषारोपण करते रहोगे। तो unacademy के अंदर हम ये करते नहीं हैं दोषारोपण, और कंटेंट अपडेट करते हैं। Economy में मैंने काफ़ी सारे, अब पिछले एक साल में current affairs के हिसाब से बहुत ज़्यादा अपडेट्स एग्जाम में मज़ा आ जाए ऐसे हुए नहीं, लेकिन मैंने आपको बताया थियरी का थोड़ा एडवांस चालू हुआ है, तो उतना थियरी और मैं उसमें डाल रहा हूँ, कंटेम्प्रेरी इश्यूज डाल रहा हूँ। उसी तरह चाहे मिडिवल हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट हो, अलग-अलग एजुकेटर्स ने अपने कंटेंट धीरे-धीरे वो सब चेंज किया है। पैरेलली prelims की भी जो टेस्ट सीरीज वगैरह में क्वेश्चंस का जो पेयर बेस पूछने का रिवाज है वगैरह वो चेंज किया गया है। सी सेट में भी नए ट्रेंड के हिसाब से काफ़ी एडवांस लेवल की चीज़ें पूछी जाए, जो मधुकर सर आज आपको पढ़ाएंगे उसमें से कुछ टॉपिक्स वो सब भी चल रहा है। So things are going on.
और ट्वेंटी सेकेंड फेब्रुआरी से मेरा कोर्स भी शुरू हो रहा है। एंड ये जो पूरी कॉम्पोजिट चीज़ है, जो ऑफर is going on की fifteen thousand something plus GST, four month duration उसके अंदर आपकी, और सारे सब्जेक्ट, प्रीलिम की टेस्ट सीरीज, सी सेट सब कुछ उसमें इंक्लूडेड है। जहाँ तक Economy का मेरा कोर्स है, live lecture, power point, rapid revision, hand out, doubt resolution वगैरह, और उसमें टाइमिंग मैं रखता हूँ गुरु शुक्र शनि रवि, और फिर नेक्स्ट वेनसडे उसकी वीकली टेस्ट होती है, रात को नौ बजे क्लास होती है, ताकि सब लोग लाइव अटेंड कर सकें। लाइव इसलिए अटेंड करने चाहिए, वरना क्या होता है लोग फास्ट फॉरवर्ड में देखते हैं, जंप मार मार के देखते हैं, तो उनको मज़ा नहीं आता है और वो उनका ही नुकसान है। खैर मैं वापस आऊँ, पांचवी बात मुझे करनी थी पेंशन इंश्योरेंस की। पेंशन इंश्योरेंस में कुछ है नहीं। इंश्योरेंस में क्या, लाइफ इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस, गरीबों के लिए प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना पाँच लाख का हेल्थ इंश्योरेंस, फिर ये मजदूरों के लिए ई एस आई सी नाम की एक संस्था है, किसानों का फसल बीमा है, और भी छोटे मोटे प्रोडक्ट्स हैं। पेंशन की आप बात करें, मजदूरों के लिए ई पी एफ ओ है, मिडिल क्लास के लिए एन पी एस है, सरकारी कर्मचारी के लिए उसमें तो हमको मज़ा नहीं आता क्योंकि शेयर बाजार गिर जाएगा तो हमारा पेंशन कम हो जाएगा, तो हमको तो ओल्ड पेंशन स्कीम चाहिए। फिर मजदूरों के लिए और भी है, श्रम योगी मानधन, अटल पेंशन, एकदम गरीब जो हैं कोई प्रीमियम या फीस नहीं दे सकते उनके लिए नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम है। तो ये मैंने आपको एक स्केलेटन दिया, इसके ऊपर अभी बहुत सारा हार्ड मास और चढ़ेगा और फिर पूरा टॉपिक बनता है। हालांकि जो टॉपिक बनता है उसको मैं देता हूँ वन स्टार। मैं इधर समराइज करूँ, पिलर वन जो था money banking finance insurance, digital payment वाली जो चीज़ें हमने देखी बहुत सारी है, मैंने तो आपको स्वाद दिया, मैं उसको थ्री स्टार देता हूँ फाइव में से। मतलब वो कुछ करो और कुछ आए एग्जाम में हम टिक कर सके, संभावना है। monetary policy की जो मैं बात करूँ, C R R, S L R, repo, महंगाई बढ़ेगी इसको बढ़ाएंगे कम करेंगे, उसको मैं दूँ फाइव स्टार, क्योंकि वो कुछ भी पूछे आप उसको सॉल्व कर सकते हैं, उसकी वो मतलब एक बार थियरी सुकून से पढ़ ली, स्ट्राइक रेट हंड्रेड परसेंट हो जाता है। तीसरा बैंकिंग इशू और ये share market, उसको भी मैं दूँ मतलब थ्री स्टार, वो हिट एंड मिस या मैं कहूँ टू स्टार ही रखते हैं। ये जो पांचवी बात मैंने आपको बताई पेंशन इंश्योरेंस, उसको मैं दे रहा हूँ वन स्टार। एक तो हर साल सवाल आते नहीं, आते हैं तो हिट एंड मिस टाइप का होता है। बीच में एक बार पूछा कि साइबर इंश्योरेंस क्या है, और कोई अगर आपका कंप्यूटर हथौड़ा मार के तोड़ दे तो साइबर इंश्योरेंस कंपनी पैसा देगी कि नहीं, कोचिंग वाले देगी, कुछ बोले हाँ देगी, कुछ बोले नहीं देगी, फिर उसकी आंसर क्या है कुछ अलग चल रही है। तो इसलिए मैंने इसको वन स्टार दिया, क्यों पढ़ सकते हैं, स्किप नहीं करना है, पढ़ना चाहिए आपके पास जितना टाइम है, पर उसके स्ट्राइक रेट के हिसाब से आपको दिमाग उसमें लगाना है। तो पिलर वन में मुझे जो बातें करनी, मैंने आपको एक स्वाद दिया है, और भी बहुत सारी चीज़ें फ्री में भी चल रही है, win 24 सीरीज जो ट्यूसडे से पहला क्लास चालू होगा। उसके बाद आते हैं हम लोग second pillar, that is budget taxation. देखिए बजट टैक्सेशन वगैरह में अभी जो फर्स्ट फरवरी को ही बजट आया, तो मैंने एक एक करके तीन वीडियो डाले। एक के अंदर सब फिस्कल डेफिसिट वगैरह फॉर्मूला जो रटने हैं, दूसरे में टैक्सेस के बारे में जो रटना है, और तीसरे के अंदर जो नई स्कीम आई उसके बारे में रटना है। तो unacademy के अनस्टॉपेबल चैनल पे सब डाल दिया है। अब मैं कुल मिला के वो ढाई घंटे की बात है, मैं फिर से रिपीट करूं तो आपका उसमें बेनिफिट नहीं, क्योंकि आज मैं चाहता हूं आपको मैं कुछ नया सर्व करूं, तो उसे वीडियो उधर देख लेना।
Okay, so pillar one is done, second is done. अब थर्ड पिलर पे चलते हैं, इंटरनेशनल ट्रेड, इंपोर्ट एक्सपोर्ट वगैरह। इसमें क्या आता है? इंपोर्ट एक्सपोर्ट, फॉरेन से जो इन्वेस्टमेंट आए, मतलब F D I, F P I, ये सब चीज़ें। करेंसी एक्सचेंज, एक डॉलर के रुपये में क्या वैल्यू होनी चाहिए, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और उनके अग्रीमेंट। अब बात यह है कि इसमें हम कितना पढ़ें और कितना याद रखें। अगेन मैं स्टार दे देता हूँ। ये जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट एफडीआई एफपीआई वाली बात है उसको मैं थ्री स्टार दूं या अब मुझे बोला टू स्टार दे दूं, इस हिसाब से कि कुछ पूछा जाए और आपका जवाब सही कर सकें आप, मतलब किताबों में दिया हो, आपकी समझ में हो, उसकी क्या संभावना है, तो थोड़ी कम रहती। कुछ बार वो ऐसा इंपोर्ट एक्सपोर्ट का डेटा पूछते हैं जो ऑफकोर्स इकोनॉमिक सर्वे का डेढ़ सौ पेज का स्टेटिस्टिकल अपेंडिक्स है, उसमें आप देखो और फिर कहें यहाँ देखो पूछा स्क्रीनशॉट, अरे पर तो तुमको याद थोड़ी रहने वाला। सो I would give to या मैक्सिमम थ्री स्टार। एक बार एफडीआई वगैरह के बारे में ऐसी एडवांस चीज़ पूछी कि जो आपको आरबीआई का नोटिफिकेशन पढ़ना पड़े, तो अच्छा ये वाला भी इसमें गिनते हैं वगैरह। सेकंड जो कंसेप्ट आता है करेंसी एक्सचेंज, मैं उसको दे रहा हूँ फाइव स्टार। फाइव स्टार इसलिए कि उसकी एक बार आप थियरी सुकून से पढ़ लो तो फिर लगभग लगभग हंड्रेड परसेंट स्ट्राइक रेट से उसका जो भी पूछा जाए आप उसको सॉल्व कर सकते हैं, तो इसलिए मैं उसको फाइव स्टार देता हूँ कि उस पर ग्रिप बनानी चाहिए। तीसरा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन एंड अग्रीमेंट आपके बहुत आसान है, वर्ल्ड बैंक है, डब्ल्यू टी ओ है और I am F है और बहुत सारे और पच्चीस जात के ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन मैंने उसको दो स्टार दिए हैं। उसका कारण ये सीधी सीधी रटी रटाई बातें पूछते नहीं। अब डब्ल्यू टी ओ में भी एक बार कुछ ऐसा अग्रीमेंट पूछा जो हम ट्रिम्स या कुछ था, जो उसकी वेबसाइट देखो तो पता चले कि वो गुड्स में एफ डी I allow करता है, सर्विस में करता है कि नहीं। या इवन जी ट्वेंटी ग्रुप में आपको बड़े देश याद हो पर छोटे वाले देश का वो मेंबर लिस्ट पूछे। फिर कुछ ऐसे अग्रीमेंट पूछे जाएं जिसमें इंडिया नहीं अमेरिका और यूरोप का आपस में कुछ हो, तो थोड़ा मुश्किल है। मैं ये नहीं कह रहा उसको स्किप करना, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अगर आपका ये जीवन का आखिरी दिन होता और कल सुबह एग्जाम होती तो आप क्या करते। इसमें से भी क्वेश्चन आ सकते हैं, but what is the probability of getting a correct answer, then probability is low, that is my. वरना इसमें भी जैसे अभी तेलंगाना में कुछ इलेक्शन हुआ और उनके सिटिंग सीएम थे वही हार गए, तो कोई नया लीडर जीत गया, तो ऐसे भी अपसेट्स होते हैं एग्जाम में, पर आपको फिर सोचना है कि और नया क्या ही कर लेते जो सीएम ने किया था उससे भी क्या कर लेते वगैरह। Now next the most important out of this thing मैंने आपको बताया करेंसी एक्सचेंज, वो इंपॉर्टेंट चीज़ है, उस कंसेप्ट को हम समझे। एक किलो ऑनियन का क्या भाव होना चाहिए? चालीस रुपये पर किलो, एटी रुपये पर किलो। कैसे डिसाइड होगा? सप्लाई और डिमांड की बैलेंस बनेगी। सप्लाई क्या है? एरिया अंडर कल्टीवेशन, रेनफॉल कितना हुआ, कीटकों का उपद्रव, पेस्ट डिसीज क्या था, उस हिसाब से सप्लाई आएगा। सामने डिमांड क्या है, आपके देश की आबादी कितनी है, पब्लिक की डाइटरी हैबिट्स क्या है, कि वो ऐसा खाते भी हैं नहीं खाते हैं, फेस्टिवल सीजन आ रहा है कि नहीं, क्योंकि उस बार त्योहारों में अच्छा खाना बनाए तो ज़्यादा डिमांड आ जाए। तो इन दोनों का जो भी होगा इक्विलिब्रियम, उस हिसाब से जो भी फोर्टी बने एटी बने कुछ हो सकता है। तो उसी तर्ज पे उसी तर्ज पे करेंसी एक्सचेंज का भी सीन बनेगा। आप बनाओ लॉजिक कि एक डॉलर की वैल्यू रुपये में क्या होनी चाहिए, फोर्टी होनी चाहिए, एटी होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए। तो ये तो डॉलर के सप्लाई पे भी तो निर्भर करता है। मतलब अमेरिका की monetary policy क्या है, वो कितना मनी सप्लाई जनरेट कर रहे हैं, क्वांटिटेटिव एजिंग चल रहा है जहां पर डॉलर सप्लाई ज़्यादा हो या फेड टेपरिंग चल रहा है जिसमें कम हो, बराबर। एफडीआई के नाम पे कितना पैसा आ रहा है, भारत सरकार ने कितनी लिमिट्स तय की है, और लिमिट बढ़ा भी दी जाए कि मान लीजिए इंश्योरेंस सेक्टर में 49% नहीं, भारत की कंपनी में 74% शेयर होल्डिंग भी मान लीजिए फॉरेन कंपनी को अलाउ करे, पर जो फॉरेन कंपनियां सोचे नहीं इधर धंधा करने में मजा ही नहीं है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस नहीं है, तो वो नहीं आएंगे। तो क्वांटिटी के हिसाब से कितना डॉलर आ रहा है। उसी तरह भारत का कितना माल एक्सपोर्ट हो रहा है, क्योंकि अगर इंडियन पर जो चाय है उसको अमेरिका वाला पीना ज़्यादा चालू करे तो वो तो डॉलर में पे करके लेगा चाय, तो उस हिसाब से जितना अपना एक्सपोर्ट बढ़े या अमेरिका के हिसाब से उनका इंडिया से इंपोर्ट बढ़े तो वो इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब करेगा और कुछ नया बन जाएगा। उसी तरह डॉलर की इंडिया में क्या डिमांड है, हम अमेरिका से हार्ली डेविडसन या क्या चीज़ें इंपोर्ट करते हैं, बाइक इंपोर्ट करते हैं, हमारे बच्चे वहाँ पढ़ने के लिए वेकेशन के लिए कितना जाते हैं वगैरह फैक्टर्स, और हमारी खुद की सेंट्रल बैंक कितना रुपया करेंसी जनरेट कर रही है। तो इन दोनों को आप जब मिक्स मैच करो इक्विलिब्रियम फैक्टर्स तो प्रश्न बनते हैं। पहला प्रश्न बनता है सरकार क्या कर सकती है डॉलर रूपी सप्लाई को एडजस्ट करने के लिए, आरबीआई क्या कर सकती है, और इससे इंपोर्टर और एक्सपोर्टर को क्या असर हो सकती है इंडिया के फॉरेन के। इसमें से बार-बार सवाल आते हैं और मैंने आपको बताया फाइव स्टार में देता हूं क्योंकि एक बार दिमाग में उतार दिया तो वो बहुत आसान चीज़ है कि मान लीजिए रुपया स्ट्रांग हो रहा है, डॉलर स्ट्रांग हो रहा है, तो इस तरफ एक्सपोर्टर को मजा आएगा, इंपोर्टर को मजा आएगा, पूरी चीज़ें अभी नहीं समझ रहे हैं, इसी में आधा घंटा चला जाए, बट समझो कि that that is very easy thing और उसका स्ट्राइक रेट मैं फाइव स्टार उसको देता हूँ, आपने दिमाग लगाना चाहिए। अब दिमाग लगाने में एक बार तकलीफ ये हो जाती है कि रेस के घोड़े जैसा दिमाग होना चाहिए। फिर कुछ लोग क्या करते हैं, भटक जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, पहले अंडा आया कि मुर्गी आई, ऐसी बात है। देखिए भारत में अगर इन्फ्लेशन बहुत बढ़ जाए कि अपने चाय जो पचास रुपए की जगह पाँच सौ रुपये की हो जाए, जैसा श्रीलंका में हो गया, तो यूएसए वाले इंडिया का चाय खरीदेंगे नहीं, क्योंकि वो सोचेगा भाई डॉलर से रुपी में कन्वर्ट करूँ और ये तो पहले से आधा ही क्वांटिटी मेरे को तो मिल रहा है, तो अपने एक्सपोर्ट्स कम हो जाएंगे। तो इसका मतलब इंडिया में डॉलर्स कम आएंगे और डॉलर्स कम आएंगे तो डॉलर स्ट्रांग हो जाएगा, रुपया वीक हो जाएगा। वो ऐसी बात है कि एक डॉलर मान लीजिए पहले सेवेंटी फाइव का चलता हो, बाद में एट्टी रुपी का हो जाए। तो आपके यहाँ बराबर है कि इन्फ्लेशन आता है, मतलब अंडा आता है, उसके बाद रुपया वीक होता है, मुर्गी आती है। लेकिन इसका काउंटर भी चले कि देखो अगर रुपया कमज़ोर हो गया, मतलब एक डॉलर पचास का था अस्सी का हो गया, तो हम जो भी चीज़ बाहर से इंपोर्ट करते हैं, मेडिसिन है, केमिकल है, क्रूड ऑयल है, वो महंगा हो जाएगा, तो उस हिसाब से भारत में महंगाई बढ़ जाएगी, पेट्रोल डीजल महंगा हो, ट्रांसपोर्ट महंगा हो गया। तो ये तो ऐसी बात है कि जो करेंसी एक्सचेंज चेंज हो जाता है तो इन्फ्लेशन आता है, मतलब जो मुर्गी है तो फिर अंडा आता है।
तो लोग इसी में भटक जाते हैं। जो एमसीक्यू पूछते हैं तो आपको ये क्लैरिटी होनी चाहिए कि वो कितने सीक्वेंस या स्टेप्स का पूछ रहा है या एग्जामिनर के दिमाग में क्या फोटो फ्रेम बना है। बहुत ही आसान है, आप पुराने पीवाईक्यू देखो और क्या प्रश्न का क्या format, you can easily manage. कुछ लोग आसान होने के बाद भी इसको नहीं हैंडल कर पाते, उसका क्या कारण? Because they are not putting efforts. ये एक बात हुई। अब मैं स्लाइड चेंज करता हूँ, just a minute. So that was pillar 1 2 3। अभी मैं 4 टू 6 में जाऊँ। ओके, सो पिलर फोर, पिलर 4 में आता है agriculture, manufacturing, service sector, planning, NITI Aayog, unemployment, GDP, inflation वगैरह। अब इसके अंदर समझिए agriculture is an important topic because forest service और सिविल सर्विस के एग्जाम कॉमन हो गए प्रीलिम। अब ये जो एग्रीकल्चर है वो असल में तीन चीज़ें, एक उसमें साइंस टेक और बायोटेक टाइप का है जो आपको करना चाहिए एनसीईआरटी से। फिर थोड़ा ज्योग्राफी और सॉइल टाइप्स और ऐसा सब चलता है, क्रॉपिंग के ये एरिया है, ऐसा क्लाइमेट है वगैरह, वो भी आपको थोड़ा एनसीईआरटी से मिल जाए। थोड़ा और एडवांस लेवल के, मतलब जैसे intensive system of right rice something या एग्रीकल्चर का थोड़ा और खींचो कि आपका एनिमल हस्बेंड्री और सोमैटिक सेल ट्रांसफर करो, डॉली नाम का क्लोन शिप बनाया था, वो सब है। तो ऐसी भी चीज़ें आपको करनी पड़े। और थोड़ा होता है Economy की स्कीम्स current affairs के पीडीएफ में मिल जाए, इंडिया ईयर बुक सरकारी है उसमें मिल जाए वगैरह। और एडवांस लेवल का जाना हो तो तमिलनाडु की एग्रीटेक यूनिवर्सिटी है, उसकी वेबसाइट में से सब निकाल निकाल के पढ़ो। पर वो क्या, जो इंडियन फॉरेस्ट सर्विस की तैयारी आप कर रहे हैं उसका कट ऑफ थोड़ा ऊपर जाता है, तो आपको और लेफ्ट राइट उसमें करनी पड़े। Now as far as the agriculture is concerned, खैर पर पहले मैं आपको बायोटेक की वो बात कर लूँ। देखिए एनसीईआरटी क्लास 11 12 बायोलॉजी और उसमें भी बायोटेक रिलेटेड चैप्टर्स हैं, पसंद हो कि नहीं हो पढ़ के जाने हैं। I repeat, पसंद हो कि नहीं हो पढ़ के जाने हैं। मैं आपको एग्जाम्पल लूँ, सोमेटिक सेल, उससे क्या, उससे क्लोनिंग होता है, डोली नाम का शिप वो बनाया था। हिपेटाइटिस बी की वैक्सीन है कि नहीं, अब बायोटेक से बनी है नहीं बनी है, सिंपल सा क्वेश्चन वो सॉल्व हो जाए। मार्सुपियल, वो ये कांगारू कोला टाइप के जानवर हैं, ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। सिंपल से फैक्ट से आप पढ़ेंगे आपको दिमाग में। भाई ये क्या हो रहा है? ऑडियो अनु सर हेलो, ठीक हो गया ऑडियो, ओके। हाँ, तो मैं आपको कह रहा था क्लास 11 12 बायोलॉजी और उसमें बायोटेक वगैरह के और जो भी दूसरा एनवायरनमेंट फॉरेस्ट के साथ जुड़ा है वो सब पढ़ना है। UPSC के अंदर टॉपर जो है नीट आईआईटी वगैरह वो करके बैठा हो तो उसको तो भाई 11 12 सब पता है ना। अब वो कि मैं तो पढ़ के नहीं गया था, तो फिर जो दूसरे बच्चे हैं, हाँ मैं भी पढ़ के नहीं जाऊंगा, वो मेल में रहता है तो मैं भी अपना झोपड़ा जला दूंगा, प्लीज don't do this.
Paper is really getting tough, मैं आपको बता रहा हूँ। और असल में ये सब छोटा-छोटा आपको करना पड़े, क्योंकि मैं आपको पिछली स्लाइड जो बताया कि शुरुआत में जो मैंने आपको बात करी कि एक पॉन्ड है जिसके अंदर 45 लीटर हमने पानी भरना है, जिसमें से 35 तो चलिए ही ये जो अपना पॉलिटी था, Economy था, ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट था, उससे भरा, पर 10 तो और भी लीटर पानी भरना है ना, वो सब इधर छोटा-छोटा आप करेंगे तब जाके भरेगा। सो डोंट नेग्लेक्ट दैट. इधर मैंने कुछ स्लाइड्स बनाई थी, वक्त टाइम लिमिट के चलते मैं बता नहीं पाऊँ तो डरना नहीं है, डाउनलोडेबल इसका सब मिल जाएगा आपको, वो आप देख लेना। तो मैं यहाँ पर ये बता रहा था इस स्लाइड के अंदर कि बेसिकली एनसीईआरटी में जो ह्यूमन ज्योग्राफी की एनसीईआरटी है उसमें मान लीजिए फैक्ट्स कुछ दिया हो कि ए है, और सामने विकिपीडिया में बोला हो कि फैक्ट्स कुछ दिया है बी है, तो फिर UPSC का क्वेश्चन आए तो हमको एनसीईआरटी वाला दिमाग लगा के चलना पड़े। इसलिए ये जो एनसीईआरटी भी ह्यूमन ज्योग्राफी वगैरह है वो भी शब्दशः पढ़ के जानी, ऐसा नहीं मजा आ गया ऊपर ऊपर से देख ले उससे फायदा नहीं, वर्ड बाय वर्ड पता होना चाहिए। सो that was geography. फिर बात आई Economy की, मतलब एग्रीकल्चर के अंदर साइंस भी है, ज्योग्राफी भी है और Economy भी है। Economy में अब जैसे रशिया के अंदर एक कलेक्टिव ओनरशिप ऑफ लैंड था कि सारे लोगों की ज़मीन सरकार ने अपने मालिकी में ले ली और किसानों का तुम अब काम करो हम तुमको सैलरी देंगे, तो फिर वो किसान क्या हो जाएंगे, आलसी हो जाएंगे। पाया गया कि जो सड़े हुए पंपकिन हैं और जो ताज़े पंपकिन हैं दोनों को एक ही बॉक्स में डाल के ट्रक में भर देते थे कि भाई मैं थोड़ा इस खेत का मालिक हूँ, ये तो सरकार का खेत है तो मैं क्यों मजदूरी करूँ, और आप जानते हैं सड़े के साथ करेंगे तो वो भी सड़ जाएगा। तो ये पूरी कॉलखोज सिस्टम थी, तो इसमें खामी थी। इससे हमें सबक क्या मिलता है कि भाई जमीन की मालिकी किसान के पास रखोगे तो थोड़ा सिंसियरली काम करेगा। तो इसे एक नया कंसेप्ट आया, स्मॉल फार्मर लार्ज फील्ड, कि आपके पास मान लीजिए एक हेक्टर जमीन है, आपके पड़ोसी गरीब फार्मर के पास एक हेक्टर है, तीसरे के पास, अब आप एक एक करके दुकानदार से फर्टिलाइजर खरीदो या एक एक करके आप मंडी में जाके वो बेचो तो आपका शोषण हो सकता है, because you are small person. लेकिन ये सब लोग बोले कि हम एक कलेक्टिव ग्रुप हैं और हमारे पास तीन हेक्टर जमीन है और हम जो भी इसमें तीन टन हमने अनाज बनाया है, so now they will have a strong power. फिर वो कहे अब हमें फर्टिलाइजर खरीदें, तुम भाव सस्ता करो तो ही हम लेंगे, देन इट मेक सेंस. तो इस कंसेप्ट पे एक बार पूछा गया, पर ये टफ था क्योंकि ये सब बुक्स में नहीं दिया, तो कई बार ये भी होता है। सो नाउ अगेन मैं स्टार देना चालू करूँ फिल्म की तरह कि Economy के अंदर एग्रीकल्चर, उसमें क्या कितना महत्व हम उसे दे सकते हैं। सबसे पहला है लैंड। तो लैंड का मैंने आपको बताया ऐसी सब अतरंगी चीज़ें पूछते हैं तो फाइव स्टार में दे नहीं सकता, बुक्स में दिया नहीं, तो मैं उसे टू या थ्री स्टार दूं, जिसमें हमें खास ध्यान रखना चाहिए लीगल ओनरशिप, लैंड रिफॉर्म्स, ये वो चीज़ें जो फॉरेस्ट राइट एक्ट वगैरह समझ होनी चाहिए। फिर आए सीड्स, जिसमें जेनेटिकली मॉडिफाइड सीड्स, वो भी खेती बाड़ी करने के डाले, मैं उसको फाइव स्टार दूं क्योंकि साइंस के हिसाब से भी करना है और थोड़ा Economy उसके एस्पेक्ट भी आता है वो भी देखना है। फिर आए केमिकल्स, जो खेती में चाहिए, फर्टिलाइजर, उस पर सरकार सब्सिडी दे, ऑर्गेनिक फार्मिंग मतलब केमिकल मत यूज़ करो, जैविक खेती, उसके लिए योजनाएं चलती हो।
Again I would give four to five star, क्योंकि थोड़ा पढ़ के जाओ और कुछ चीज़ आ जाए तो स्ट्राइक रेट ठीक ठाक हो जाता है। कुछ बार टफ भी आता है पर स्टिल मतलब वर्थ इट है कि मेहनत कर दो। फिर आता है इरिगेशन, तो कृषि सिंचाई योजना है, मशीन चाहिए, ट्रैक्टर वगैरह खरीदने की कुछ, और रिसर्च का काम चलता, but I would give two to three star, क्योंकि हर साल सवाल आता है। आप समझो हर साल तो इरिगेशन थोड़ी पूछ सकता है, तो कुछ बार पूछ लिया फिर कभी नहीं पूछा। फिर मुद्दा है कि ये सब खरीदने के लिए आपको loan चाहिए, इंश्योरेंस चाहिए, उसकी अलग-अलग योजनाएं हैं, सब्सिडी देती है सरकार, मैं उसको फाइव स्टार दूं कि उसकी आपको पता होनी चाहिए, चाहे प्रीलिम है मेंस है। So like that you will distribute your time and attention over this five six things. अभी आजकल एक नया राड़ा चल रहा है कि एग्रीकल्चर में हमने आउटपुट तो निकाला, मतलब कुछ पैदा किया, अब उसको बेचने जाएं तब शोषण हो रहा है। देखिए किसान अपना उपज किसको बेच सकता है? प्राइवेट में बेचना हो तो एपीएमसी मंडी में, ऑनलाइन बेचना हो सरकार का इनाम पोर्टल है, एक्सपोर्ट करना वो भी सुविधा है, लेकिन सरकार रैंडमली बैन कर देती है। जैसे ही रशिया यूक्रेन क्राइसिस के चलते भारत, मतलब यूक्रेन से जो गेहूं एक्सपोर्ट होते थे वो थोड़ा कम हुआ, तो अफ्रीका और मिडल ईस्ट में भारत के मर्चेंट्स ने बहुत ज़्यादा गेहूं चावल एक्सपोर्ट कर दिया, तो इंडिया के मार्केट में शॉर्टेज हो गई, महंगाई बढ़ गई, तो सरकार ने बोला आपसे गेहूं चावल इंडिया से आप एक्सपोर्ट नहीं कर सकते, उस पर ये बैन लगेगा। तो किसान नाराज़ हो जाएगा, भाई हमको तो अच्छा पैसा मिलता था, आप क्यों ये कर रहे हैं, वगैरह वगैरह। So that is one flow going on. Parallelly अगर किसान चाहे सरकार को भी अनाज अपना बेच सकता है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है, उसको मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे अनाज बेचे। अब ये एमएसपी के आप जानते हैं आजकल ये सब दिल्ली वगैरह में कुछ आंदोलन चल रहा है, उनकी क्या होगी, एक तो फार्मूला, फार्मूला अभी पढ़ने नहीं जाएंगे, उसमें टाइम जाएगा। समझो कि एक फार्मूला है A two plus F L, उसका वन पॉइंट फाइव टाइम्स तो आपको M S P fifty percent profit मिलता है। किसानों की डिमांड क्या है कि इसको कानूनी अधिकार बनाओ कि सबको, जैसे राइट टू इन्फॉर्मेशन है ऐसा इसको कर दो, राइट टू एजुकेशन, हालांकि राइट टू एजुकेशन तो संविधान में भी वो सब करवाए उन्होंने। वीट और राइस और शुगर केन वगैरह, उसमें सरकार क्या ज़्यादा किसानों को फ़ायदा होता है तो उसमें ज़्यादा एमएसपी बढ़ाती है, लेकिन उसके चलते वाटर की शॉर्टेज हो जाए, सॉइल पॉल्यूशन बढ़े, ऐसा एनवायरनमेंट का अलग मुद्दा चले। किसानों का कहना है सभी उस पर एमएसपी अनाउंस नहीं किया जाता, फल फ्रूट आपने बनाए उसको टाइम अच्छे भाव पे खरीदा नहीं जाता वगैरह वगैरह, क्या तो वो सब मुद्दे चलते हैं। ना मैं वापस आऊँ economy एग्रीकल्चर, इनपुट जो है लैंड, सीड, फर्टिलाइजर, ये वो, उसकी सिम ये वो, तो मैं उसको मान लीजिए फोर टू फाइव स्टार दूँ कि उस पर ज़्यादा अटेंशन दिया। आउटपुट जो है तो आउटपुट में तो हम समझो क्या हुआ, दो तीन ही तो मुद्दे बने ना, एक तो एमएसपी क्या है, एपीएमसी मंडी में क्या धमाल चल रही है, ऑनलाइन इनाम पोर्टल वगैरह है, तो उसको मैं थ्री स्टार दूं क्योंकि पूछने के लिए उतने टॉपिक्स ही नहीं है। न्यूज़पेपर और कॉलम में इसको डिसप्रपोर्शनेटली चलाया जाएगा, जो किसान आंदोलन वगैरह चलता हो बराबर। पर हम जो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपने समझना है कि भाई मैं कितना proportion of my time I should spend in such columns and everything. फिर एक मुद्दा आता है फूड प्रोसेसिंग, ये ब्रेड बिस्किट वगैरह, पर वो मेंस में आते हैं, प्रीलिम में उसका काम नहीं है। फिर चौथा है डेयरी एंड फिशरीज, मैं उसको एक स्टार ही दे रहा हूँ क्योंकि वो तो बहुत रे-, रेयरली कुछ पूछा जाता है। मेंस में काम का है कुछ लिखने के लिए, फार्मर्स की आमदनी डबल करने के लिए, प्रीलिम में प्रश्न योजनाएं कम है, प्रश्न कम आएंगे स्वाभाविक। Coming back agriculture, manufacturing, services, मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज में क्या चल रहा है? नरसिम्हा राव ने एलपीजी रिफॉर्म्स लिए, क्लास इलेवन की एनसीईआरटी की बुक है वो इंडियाज इकोनॉमिक डेवलपमेंट, उसमें से आप स्टोरी बुक की तरह देख सकते हैं, तमिलनाडु महाराष्ट्र से भी देख लो, उनको भारत रत्न दिया गया वगैरह। फिर सरकार ने पाया कि भाई सर्विस सेक्टर में इन्फोसिस टीसीएस तो हो गया, अपन मैन्युफैक्चरिंग में हम फोकस नहीं कर पाए, पहले मेक इन इंडिया आया, बाद में असेंबल इंडिया आया, और फिर भारत में असेंबली की जाएगी, आईफोन वगैरह इंडिया में बने, तो अपन टिम कुक को कैसे मजा आए, तो उनको बोला हम आपको सब्सिडी देंगे, आप इधर बनाओ आईफोन। तो ऐसी स्कीम है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। अब उसमें बारह पंद्रह ऐसे अलग अलग प्रोडक्ट्स को दिया जाए, फिर कोई उद्योगपति कहे हमारा प्रोडक्ट भी ऐड करो, ड्रोन भी ऐड करो, उस पर बीस टका सब्सिडी दो, तो फिर कॉलम चलना शुरू हो जाए। क्योंकि आप समझो इंडस्ट्रियलिस्ट है तो वो तो पैसा देगा पीआर एजेंसी को, तो उस हिसाब से कॉलमनिस्ट कुछ ना कुछ लिखना चालू करेंगे। But up to a point आपको करना है कि इतने सेक्टर अलाउड है, बाकी सब नहीं अलाउड है, खत्म। तो इन सब चीज़ें कोई आप समझो प्रीलिम में उपयोगिता कम है, मेंस में थोड़ी ज़्यादा है। ये ऐसा पिलर है जो पिलर फोर बी वगैरह चले मैन्युफैक्चरिंग सर्विस सेक्टर। मैन्युफैक्चरिंग में और भी मुद्दे हैं, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 4.0, एआई और ड्रोन और रोबोट से सब मैन्युफैक्चरिंग करें, सर्कुलर Economy, रिसाइकलिंग पे फोकस करें। फिर सर्विस सेक्टर में हम जाएं तो स्टार्टअप वगैरह की समस्याएं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स और पेटेंट के मुद्दे। फिर चल रहा है O N D C. O N D C क्या है? मान लीजिए आपने 192 रुपीज़ का बर्गर स्विगी जोमेटो से ऑर्डर किया तो आपको ढाई सौ रुपये भी पे करने पड़े घर पे। क्यों? क्योंकि स्विगी जोमेटो मान लीजिए थर्टी परसेंट कमीशन चार्ज करे और डिलीवरी फीस ले, ये वो। बट सरकार ने कहा तो हम भी अपना बना देते ना यूपीआई जैसा कुछ, open network for digital commerce, एक नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी है, कॉमर्स मिनिस्ट्री के नीचे काम करती है। उनका कुछ ऐसा हिसाब है कि देखो बर्गर वाले ने बर्गर बेचा तो उस पर हम फोर परसेंट चार्ज करेंगे और जो भी ऑनलाइन कनेक्ट कर दिया कस्टमर से, पेमेंट हो गया वगैरह, और सीधा बायर को मिल जाए। तो हो सकता है आपको 250 का बर्गर घर पे 200 में मिले होम डिलीवरी, क्योंकि इसका कमीशन कम होगा। और इसमें और भी मुद्दे हैं कि जहाँ पर वो सेलर को प्रोटेक्ट करे, वरना क्या फ्लिपकार्ट और अमेजॉन मान लीजिए दो ही कंपनियां हो, और फिर अगर कोई सेलर उस पर अपना प्रोडक्ट लिस्ट करो, ये क्या हमारा तो एट परसेंट कमीशन है, करना है तो कर, नहीं तो निकल इधर से, तो यहाँ मोनोपोली ड्यूओपोली उसको तोड़ देगा ओ एन डी सी। ये इसका फायदा है। इसके मुद्दे चलते रहते हैं जो थोड़ी समझ होनी चाहिए, जस्ट लाइक सी बी डी सी की समझ होनी चाहिए। तो ये कुछ सर्विस का मैंने आपको टेस्ट दिया कि ऐसा ऐसा चलता है। मैं सिर्फ आपको स्वाद दे रहा हूँ, पूरी डिटेल्स हम सुकून से पढ़ेंगे। फिर बात आती है ये सबका प्लानिंग और नीति आयोग वगैरह। तो आप समझते हैं, देखिए नॉर्थ कोरिया वगैरह में क्या सरकार का ही पूरा शासन है, सोशलिज्म कम्युनिज्म, हम ही तय करेंगे क्या प्रोडक्ट करना है, क्या भाव रखना है। अमेरिका में कैपिटलिज्म, कंपनियों को छूट है, तुम दे देना दन जो करना है करो। भारत का मॉडल है मिक्स्ड Economy, प्राइवेट सेक्टर कंपनियां भी होगी, पब्लिक सेक्टर कंपनियां भी होगी, दोनों को मदद मिले वगैरह। और उससे एकदम अलग चलें कि कैपिटलिज्म से भी एक स्टेट आगे कि पुलिस भी सरकारी नहीं होनी चाहिए, प्राइवेट पुलिस होनी चाहिए, आप फीस दो और वो आपका केस सॉल्व करे। ऐसा लिबर्टेरियनिज्म या एनार्की, जो ये अर्जेंटीना का एक नया प्रेसिडेंट है जेवियर मिलाई, वो ये सब बोलता है। फिर वो ये भी बोलता है कि डॉलराइजेशन करते हैं, मतलब अर्जेंटीना में जो पेसो करेंसी है उसको बंद कर देंगे और डॉलर को ही अपनी मुद्रा हम स्वीकार लेते हैं। अब इसकी क्या पॉजिटिव नेगेटिव हो सकते हैं, थोड़ी थियरी पता होनी चाहिए, क्योंकि ये एनसीईआरटी में भी दिया है।
बट एक हद से ज़्यादा आप अर्जेंटीना की एग्जाम की नहीं, आप भारत की एग्जाम की तैयारी करनी है तो वो सब आप करें। बाकी आप जानते हैं पुराने ज़माने में Nehru was inspired from USSR model, तो फाइव ईयर प्लान पंचवर्षीय योजना थी, प्लानिंग कमीशन था, मोदी जाए तो बंद कर दिया, प्लानिंग कमीशन बंद है, नीति आयोग आ गया, नीति आयोग कोई फाइव ईयर प्लान बनाता नहीं, अलग अलग स्कीम्स के लिए रिकमेंडेशन देता है वगैरह वगैरह। तो ये पूरा मतलब टॉपिक्स जो आते हैं यहाँ पर। नाउ आफ्टर दैट अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी, जाने लायक दो तीन चीज़ होती है। पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे, उसके डेटा का क्या ट्रेंड है, क्या डेफिनेशन है, और बेरोजगारी के अलग अलग प्रकार क्या होते हैं। तो उसमें मैं जा नहीं रहा हूँ, बेसिकली इतनी चीज़ें होती है, उसमें बहुत कोई पच्चीस जात की चीज़ है नहीं, भले न्यूज़पेपर में आता रहे कि इतनी बेरोजगारी, that is sad yes, but कितना आपको टाइम देना है, that I am saying. Then comes GDP. GDP क्या है? एक साल के अंदर देश में पैदा हुई सभी वस्तु सेवाओं का कुल बाजार मूल्य, जिसको ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जीडीपी कहते हैं। फॉर्मूला तीन चार रटनी होती है, आसान है। Consumption plus investment plus government expenditure plus export minus import, ये करो तो आपको जीडीपी मिल जाए। तो ये एक तरीका हो जिसको हम कहते हैं एक्सपोर्ट एक्सपेंडिचर मेथड। दूसरी और भी तरीके होते हैं, ग्रॉस वैल्यू एडेड मेथड, कि ट्रैक्टर में से उसमें स्टील जो लगा उसका प्राइस माइनस करो, जो मिले वो जीडीपी है। तीसरा होता है इनकम मेथड, कि सब लोगों का वेजेस, इनकम, प्रॉफिट, रेंट, ये सब करो कंबाइन तो जीडीपी है। तो ये सब थियरी आप समझें। फिर कुछ बार क्या होगा कि मान लीजिए पिछले साल ऑनियन सौ रुपये का था, एक किलो पैदा हुआ, इस साल ऑनियन का भाव बढ़ के हो गया मान लीजिए एक सौ उन्नीस रुपये और एक किलो ही पैदा हुआ, तो फिर भी तो हम कहेंगे ना कि नाइनटीन परसेंट जीडीपी ग्रोथ। तो ये तो सही बात नहीं है कि एक किलो ही पैदा हुआ, ये तो इन्फ्लेशन के चलते बढ़ गया। तो इन्फ्लेशन के साथ जो जुड़ा है ऐसा जो जीडीपी है उसको हम कहते हैं nominal GDP, that does not tell us the true picture. तो फिर हमने क्या करना चाहिए कि 2011 या कोई एक बेस ईयर पकड़ेंगे और उस हिसाब से सारे सालों के क्वांटिटी और प्राइस को एडजस्ट करेंगे, फिर पता चलेगा अच्छा पिछले मतलब 2020 में 135 लाख करोड़ का प्रोडक्शन, 2021 में एक सौ वन फोर्टी सेवन लाख करोड़ का प्रोडक्शन, तो एट पॉइंट सेवन परसेंट ग्रोथ है वगैरह वगैरह। अब आप समझो जीडीपी अल्टीमेटली क्या है, आप लोग कुछ प्रोड्यूस कर रहे हैं उसको कंज्यूम कर रहे हैं, और मैंने आपको कुछ फॉर्मूला बताई कि consumption plus investment plus government expenditure plus export minus import करो तो जीडीपी मिलता है। तो जीडीपी असल में आपको दिखा रहा है कि Economy में डिमांड कितनी है, लोग क्या शॉपिंग कर रहे हैं। लेकिन अगर सप्लाई उसको मैच नहीं करेगा तो मिसमैच हो गया, तो डिमांड सप्लाई मिसमैच हो गया तो इन्फ्लेशन आ जाता है। इसलिए हमेशा बहुत तेज आर्थिक वृद्धि, if economy growing very fast rate, GDP growing very fast rate, तो उससे महंगाई को निमंत्रण मिलता है, because demand के सामने सप्लाई मैच नहीं कर पाती। यानी जीडीपी आप कहें कि ठीक है सेवन एट परसेंट अच्छा है, पर आप कहें सेवनटीन टू एटीन परसेंट होना चाहिए तो अच्छी बात नहीं होगी, क्योंकि महंगाई फिर उसके पीछे दौड़ती दौड़ती चली आएगी। इसके साथ जुड़ा एक कंसेप्ट है गोल्डीलॉक्स सिनेरियो, मध्यम मार्ग, कि जीडीपी जो है वो बहुत कम भी नहीं होना चाहिए और जीडीपी बहुत ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए, कि बहुत ज़्यादा जीडीपी होगा तो इन्फ्लेशन बढ़ जाता है, तो इसको हम बोलते हैं गोल्डीलॉक सिनेरियो। तो ऐसे एक एक लाइन के बहुत सारे कंसेप्ट होते हैं, वो थोड़ी बहुत अपने को समझ होनी चाहिए। फिर कुछ शब्द भी होते हैं, जैसे जीडीपी क्या है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, जीएनपी क्या है, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, एनडीआई क्या है, नेशनल डिस्पोजेबल इनकम। फॉर्मूला वगैरह में बात ऐसी है कि जब मैं बात करूं जीडीपी की तो सिर्फ भारत की बात करनी है, विदेशों की बात नहीं करनी। मतलब प्रियंका चोपड़ा अमेरिका पैसा कमा के इंडिया में भेजे तो वो इंडिया का जीडीपी नहीं है, क्योंकि हमने सिर्फ इंडिया में पैदा हुई चीज़ की बात करनी है। रतन टाटा जैगुआर कंपनी के अंदर उनका ओनरशिप है जो ब्रिटेन में होगी, उधर से प्रॉफिट का पैसा इंडिया में आए तो हमने ऐड नहीं करना है, क्योंकि वो तो ब्रिटेन का जीडीपी हुआ, उधर जो पैसा कमाया या प्रोडक्शन किया, सिर्फ और सिर्फ इंडिया की बात करनी है। तो इसका मतलब जब हम कहते हैं जीडीपी तो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है। लेकिन फिर मैं ये कहना चालू करूं कि नहीं, ये जो प्रियंका चोपड़ा ने भी पैसा भेजा, जो रतन टाटा को ब्रिटेन से पैसा आया, ये सब भी ऐड करो, तो ऐसा जो भी wages, interest, profit, rent foreign से आया तो हम जीडीपी में तो ऐड नहीं करते, पर ये जो जीएनपी है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट उसमें ऐड करेंगे, नेशनल डिस्पोजेबल इनकम उसमें ऐड करेंगे। फिर और मुद्दे आएंगे कि अच्छा ये गिफ्ट, डोनेशन, चैरिटी वगैरह का पैसा आया तो इसको ऐड नहीं करें, इसको ऐड वगैरह चलता है। बाहर से देखो टफ लगता है, बट असल में कंसेप्चुअली चलता है, इसको आप तैयार करें, आसानी चीज़। GDP is a slow moving indicator. पूरे साल का सब रायता फैल जाए, फिर अगले साल बोले तो जीडीपी तो बहुत स्लो डाउन है। तो ये एक प्रकार से पोस्टमार्टम है। इट डज नॉट हेल्प, मतलब कोर्स करेक्शन में अपने को टाइम नहीं मिले सरकार को, आरबीआई को। इसलिए वो क्या देखेंगे, अच्छा हर महीने ट्रैक्टर का कितना सेल हो रहा है, और अगर सेल कम हो रहा है तो इसका मतलब किसानों को कोई तकलीफ है, तो उस हिसाब से हम कुछ सॉल्यूशन लाते हैं। तो ऐसा जो हम इंडिकेटर्स देखे उसको बोलते हैं हाई फ्रीक्वेंसी इंडिकेटर, एचएफआई। अभी बीच में एक बार सीएपीएफ में UPSC ने ये पूछा था। उसके बाद इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन के अंदर कैलकुलेशन कैसे होती है, अलग अलग वेट्स कितने हैं, टाइप्स, इफेक्ट पूछे जाते हैं। मैं थोड़े 10 मिनट एक्स्ट्रा लेता हूँ, मधुकर सर का अभी हम लेक्चर शुरू करते हैं, बस 10 मिनट में इसको ख़त्म करूँ। देखिए इन्फ्लेशन क्या है, महंगाई। तो महंगाई क्या है कि फूड, क्लोथ और सोप तीन का कितना भाव बढ़ गया। तो मैं कहूँ एवरेज निकालते हैं, A plus B plus C divided by three, तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि आप समझो फूड रोज़ खाते हैं, कपड़े साल में एक बार खरीदे, सोप एक दो महीने में एक बार खरीदा, तो उनका फ्रीक्वेंसी या यूजेज क्या है उस हिसाब से वेट देकर उसको एडजस्ट करना चाहिए, बराबर। तो मैं कहूँ फूड तो रोज़ खाते हैं तो इसको मैं 3 टाइम्स वेट दूँ, क्लोथ का फिर two, two B and one C ऐसा कुछ करके डिवाइड बाई 6, यानी कि एक प्रकार का वेट एवरेज हो जाएगा, तो वो थोड़ा सही रहेगा कि हाँ सीपीआई ऐसे कैलकुलेट करो। अब ऐसा प्रश्न 2020 में पूछा कि ये दो चार जो चीज़ें हैं, फूड है, क्लोथ है, इसमें सबसे ज़्यादा वेट किसको असाइन करते हैं जब सीपीआई का कैलकुलेट सरकार करती है। अब बात ऐसी है 2020 में पूछा, आप भूतकाल में जाओ, 2019 में नहीं पूछा, 18 में नहीं पूछा, 15 17 वगैरह में नहीं पूछा। तो ये जो भी रॉयल एंट्री टॉपर और ये व्लॉगर्स हैं वो क्या करते हैं, उन्होंने दुनिया कम देखी है तो वो कहते हैं ये तो सब नहीं पूछते, इसको छोड़ दो।
अब बात ऐसे, तुम तो भाई सिलेक्ट हो गए, तुम्हारे ज़माने में एग्जाम भी आसान हुआ करती थी, अब तुम दूसरों को बोल रहे हो कि ये मत करो वो मत करो, then it is not helping you. मैं Economy टीचर के रूप में पिछले 10-12 साल से पढ़ा रहा हूँ, हर साल तो क्वेश्चन आता भी नहीं है सीपीआई का, पर फिर भी मैं पढ़ा रहा हूँ। क्यों? फीस ली है तो कंप्लीट करना पड़े। और दूसरा कि अगर आप cds, engineering, CAPF ये सब परीक्षाओं का अगर आप देखें एनालिसिस, पता चले यही प्रोफेसर जो ias का पेपर सेट करते हैं वो थोड़े आसान किस्म के सवाल इन परीक्षाओं में सबमिट करते हैं, तो आपको दिख जाए कि भाई वो प्रोफेसर को ये थियरी और ये कंसेप्ट पता है और वो इसके प्रश्न पूछता है, तो हमको करके जाने। तो इसलिए आप जो आपके टीचर्स आपको बताए उस पर ज़्यादा ध्यान दीजिए, ऐसा ये सब क्लिक बेट यूट्यूब पे कम पढ़ो। इन्फ्लेशन की अलग-अलग लोगों पर असर, देखिए आप अगर विजय माल्या को 5 किलो शुगर loan में देते और फिर महंगाई बढ़ जाएगी तो वो आपको शुगर वापस करे, पर वो ऐसा है कि महंगाई बढ़ेगी तो आपको क्वांटिटी में कम आएगा हाथ में, 4 किलो ही वापस करे। तो असल में जब भी एक डिपॉजिटर है, बॉन्ड होल्डर है, loan देने वाला है, महंगाई बढ़ती है तो उसका सैड स्माइली हो जाएगा, क्योंकि उसने जितना loan में दिया था उससे कम क्वांटिटी में अनाज, गेहूं, चावल या पैसा उसको मिल रहा है, जिस परचेजिंग पावर से एडजस्ट करो। तो इस प्रकार से इन्फ्लेशन की सब इफेक्ट बनती है, सब लोगों पे पॉजिटिव या सब लोगों पे नेगेटिव एक साथ नहीं हो सकती। तो ये सब पूछा जाता है, सिंपल सी चीज़ें। Then comes last two pillars, infrastructure and, uh, this, uh, human development. देखिए इंफ्रास्ट्रक्चर में कुछ जो बड़े टॉपिक जिसकी खबर होनी चाहिए, माइंस मिनरल डेवलपमेंट एक्ट, बराबर, उसमें क्या रिफॉर्म लिए गए, आजकल इनको खुजली मची है ऐसा सब पूछने की, अ, मिनरल के बारे में। सुकून से फ्री में पढ़ेंगे, win 24 सीरीज मेरी आ रही है। उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर में हम बात करें कम्युनिकेशन की, तो उसमें भी जैसे टेलीकॉम सेक्टर वगैरह, उसमें नया टेलीकॉम बिल कुछ आया, उसमें क्या नए प्रावधान है, वो सब रटने, वो भी हम रटेंगे। फ्री सीरीज win 24 मंगलवार से शुरू होगी। ऐसी भी चीज़ें बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर में होता क्या है कि जैसे rural urban housing infrastructure, theory इसमें कम होती है, गवर्नमेंट स्कीम ऐसे ज़्यादा होती है, हर साल पूछते नहीं, पूछते हैं तो आजकल थोड़ा एडवांस लेवल के स्कीम्स पूछते हैं, that is the thing. तो अब समझो पिलर 1 बराबर, फिर पिलर 2, 3, 4, ये 5 और 6 है, उसमें सब हिट एंड मिस है। थियरी कम होती है, current affairs ज़्यादा होते हैं, स्कीम्स ज़्यादा होती है, और उसमें जो पूछे एक पूछेंगे कि भी नहीं, और दूसरा पूछेंगे तो हम याद करके कितना जाएंगे, उस हिसाब से वो थोड़ा कम रहता है। तो इसलिए हमेशा मैं पढ़ाता हूँ तो इनको जल्दी से निपटा देता हूँ। पेजेस के हिसाब से यहाँ पर पेजेस उसके भी हो जाएं जो भी समझो 100-100 पेज, क्योंकि मैंने आपको स्ट्राइक रेट के हिसाब से लक्ष्मीकांत से एक एमसीक्यू निकाला, 80 पेज चाहिए, तो इधर से भी आपको करना पड़े। ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट जो आखिरी पिलर है, current affairs और स्कीम्स, उसमें सब माइक्रोस्कोपिक छोटा-छोटा पूछने की उन्होंने, अ, करी है आजकल खुजली। पीवाईक्यू आप देखिए पिछले 3 साल के, यहाँ पर मैं दिखा नहीं रहा क्योंकि मैंने आपको बताया एलसीडी स्क्रीन पे छोटा-छोटा फॉन्ट में बहुत सारे 5 स्टेटमेंट का क्वेश्चन में डालूँ, आप उसको अप्रिशिएट नहीं कर पाएंगे। फ्री में आप डाउनलोड कर लेना, पीवाईक्यू की बुकलेट unacademy पे मिल जाएगी। थियरी में कुछ बार ऑब्सक्योर चीज़ें पूछते हैं, जैसे what is human capital formation, इसमें से 3 चीज़ में होगा कि नहीं, वो भी हिट एंड मिस केस है क्योंकि किताबों में इतना खुल के दिया नहीं है।
ये पिलर सिक्स अगर आपको सुकून से पढ़ना हो तो क्या करना चाहिए, क्लास ट्वेल्व की सोशियोलॉजी, उसमें से शुरुआत आप करो, एज पिरामिड वगैरह समझो, या फिर महाराष्ट्र की ज्योग्राफी बुक भी देखो, वो भी अच्छी है, मैं कहूँगा इससे भी अच्छी है, क्योंकि कुछ सी ए पी एफ में आजकल एडवांस क्वेश्चन मुझे दिखे, वो उधर से सॉल्व होते थे, इधर इतना मज़ा नहीं था। ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट क्या, हेल्थ, एजुकेशन, स्किल डेवलपमेंट, बराबर, मदर चाइल्ड, ये सब थियरी कम होती है, स्कीम्स ज़्यादा होती हैं और उसमें ज़्यादा छोटे-छोटे फैक्ट्स पूछे जाते हैं, वो उसका मेन चीज़ है। तो इस प्रकार से हमने, मैंने आपको जो एक टेस्ट देना था मैंने आपको बताया। बाकी बीस तारीख से मेरे पुराने स्टूडेंट्स के लिए फ्री में ऐसे जो भी अपडेट्स हैं पिछले एक साल के, और थियरी भी, क्योंकि थोड़ा एडवांस थियरी पूछ रहे हैं, तो उन सबकी फ्री सीरीज शुरू हुई रात को नौ बजे win 24। आप में से जो नए लोग हैं वो जुड़ना चाहें तो Economy का कोर्स भी गुरुवार मतलब बाईस तारीख से आ रहा है। अब इसके अंदर आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे कि दो हज़ार चौबीस की प्रीलिम दूँ कि नहीं, ऐसी कि मैं उत्तर प्रदेश का एग्ज़ाम दे देता हूँ, ये कर लेता हूँ, एक तैयारी कम है कि नहीं है, क्या है। तीन रूल्स हैं, बहुत आसान है। पिछले तीन साल के पेपर देखो, क्या उसमें से चालीस पचास आपके क्वेश्चन हो पा रहे हैं जनरल कैटेगरी में? स्वाभाविक है अभी नहीं हो पाएंगे, अभी चार महीने और तैयारी करने का आपके पास समय है। तो क्या आप अपनी तैयारी को पिछले अगले तीन चार महीने में इतना पॉलिश मार सकते हो कि मैं वहां तक पहुंच जाऊं, तो अटेम्प्ट देना चाहिए, नहीं तो फिर आप दो हज़ार पच्चीस के लिए सुकून से तैयारी करो। और इस साल के लिए आप दूसरी प्लान बी की जो भी आपकी एग्जाम हो, उत्तर प्रदेश है, स्टेट सर्विस, ये वो, उसे दीजिए। मैं जो बार बार बोल रहा हूँ कि इलेक्शन ईयर है तो थोड़ी वैकेंसी ज़्यादा निकलती है। गुजरात में भी कुछ ऐसा ऑफिसर की तो है ही, उसके अलावा ये जो ग्रुप बी, ग्रुप सी, मतलब ग्रुप सी वगैरह की बीस हज़ार और वैकेंसी निकले, ऐसा सब विधानसभा में बोल दिया, क्योंकि आप जानते हैं अभी मॉडल, वो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट आ जाएगा, आचार संहिता, उसके बाद वो ज़्यादा बोल नहीं सकते। So all states are doing something something. हर साल और हर महीने कुछ ना कुछ बैचेस चलते रहते हैं। लोग क्या सोचते हैं कि अभी तो मैं दिवाली वेकेशन में देख लूँगा या मैं समर वेकेशन में देख लूँगा। मेरा आप सबको कहना है कि कोचिंग अगर ज्वाइन करना है जल्द से जल्द कर लो, ताकि सिलेबस खत्म हो सके, रिवीजन के लिए ठीक ठाक समय मिले। वरना फिर ये होगा, कुछ लोग सोचे अब मैं करता हूँ, then you do not have enough time for practice, revision and reading and mock test. खैर, जो तैयारी कर रहे हैं टारगेटिंग 2024 prelims, तो unacademy की तरफ से जो अब मेरा कोर्स जो मैंने आपको बताया बाईस से, और बाकी टीचर्स के भी पैरेलल कोर्सेज जो चल रहे हैं, लाइव क्लासेस आप अटेंड कर सकते हैं, टेस्ट सीरीज, सी सेट सब कुछ included, that is fifteen thousand plus G S T four months. और जो लोग दो हज़ार पच्चीस छब्बीस वगैरह की टारगेट कर रहे हैं तो पूरे साल के भी हमारे कोर्स हैं, बेसिक भी, फाउंडेशन भी सब चल रहा है, बाइलिंगुअल भी है, इंग्लिश भी है, हिंदी भी है, और इन सब के अंदर up to six months extra, fifty percent off वगैरह। I think coupon code is I S ten. English medium में भी Sarmad Mehraj sir and other top educators जो पहले दूसरे बड़े इंस्टीट्यूट्स में काम करें, now they are associated with Unacademy and hardcore, वहाँ पर भी ऐसे ही सीरियस टीचर से पढ़ाई होती है।
बाइलिंगुअल में हम पढ़ाते हैं, हिंदी मीडियम में भी मधुकर सर, अनुज सर वगैरह टॉप एजुकेटर्स अपने पास हैं। पैरेलली अपनी बात ख़त्म करने से पहले मैं आपको बताऊं, मंथली मैगजीन तो आते ही हैं, एडिशनली पीटी सेवन थर्टी मतलब पिछले दो साल का जो current affairs जिसमें आपको जाने लायक चीज़ें, वो भी मटेरियल पाइपलाइन में है। Economy में तो अपनी सीरीज है ही, पर दूसरे सब्जेक्ट में क्या, अब जैसे एनवायरनमेंट बराबर, तो उसमें भी पिछले दो साल में क्या हुआ, अब सारे मैगजीन पढ़ने बैठे और कितना how much time we have, तो ये चल रहा है। और इसमें बड़ी बात यह है कि एजुकेटर खुद से उसको एडिट कर रहे हैं। सुदर्शन सर ने पर्सनली सब उसको करवाया है, ऐसा नहीं, नहीं, नहीं बोल दो मेरे नाम से और चैट जीपीटी से कोई कल, ऐसा नहीं, वो प्योरली वो खुद से उसको बनवा रहे हैं। So that's it.
तो जी हाँ, हम मृणाल सर के साथ यहाँ पे हैं और एक लर्नर है। आप अपना नाम बताइए।
स्नेहा सिंह।
स्नेहा सिंह। स्नेहा, क्या बोल रहे थे आप, प्लीज बताइए।
सर को मैं बता रही थी, सारे बच्चे सर को बोलते रहते हैं कि आपके 1200 पेज के हैंडआउट हैं, सर को परेशान करते रहते हैं कि हम कैसे करें, बट इतने स्ट्रक्चर्ड हैंडआउट Economy का किसी के में नहीं है। मैंने कोचिंग ले रखी है से मेरा इकोनॉमिक्स क्लियर नहीं हुआ, उससे मेरे, अ, एमसीक्यू सॉल्व नहीं हो रहे थे। मैंने सिर्फ क्लास देखी सर की और मतलब क्लासेस के साथ हैंडआउट्स पढ़े, मेरे 80% एमसीक्यू सॉल्व हो रहे हैं सिर्फ उससे। तो मैंने बोला रिवीजन मेरे को ज़रूरत है, क्योंकि सिर्फ जो जिसमें ज़्यादा फैक्चुअल कंटेंट है वो उसमें रिवीजन की ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए वो क्वेश्चंस नहीं सॉल्व हो रहे हैं।
हम्म। और आप कुछ ऐसा भी बोल रहे थे सर से मायूस मत होना आप।
सर, सारे बच्चे, सर बच्चे सर को परेशान करते रहते हैं कि सर बेचारे वीडियो बनाते हैं कि यूट्यूब पे कि वो देना पड़ता है सर को कि हाँ इसलिए मेरा हैंड
नहीं, नहीं, परेशान
जस्टिफिकेशन देना पड़ता।
जस्टिफिकेशन देना पड़ता है सर को, जबकि कोई जस्टिफिकेशन की ज़रूरत नहीं। आप इंडेक्स से रिवाइज करो, एक्टिव रिकॉलिंग करो, तो सर का सबसे अच्छा इंडेक्स है रिवाइज करने के लिए। किसी का इतना अच्छा इंडेक्स नहीं है। आप सर के, अ, इंडेक्स में इतने सारे, अ, माइक्रो टॉपिक्स हैं कि आप उसी से पूरा हैंड आउट रिवाइज कर सकते हो उनका।
क्या बात है, बहुत बहुत धन्यवाद स्नेहा।
Thank you.
सबसे अ, पहली बात तो ये है कि जैसा कि सर ने पहले ही बताया था, हम मृणाल सर को पहले से देख रहे हैं, तो सबसे अच्छी बात तो ये लगी है कि फर्जी मोटिवेशन जो वाली लाइन सर ने कहा था, कंटेंट की बात है और हमें कोई फ़ायदा होगा यहाँ आके, वो हुआ है। हमने नोट्स बनाए हैं। मुझे नहीं लगता कोई और सेशन में या Seminar में हमने नोट्स वगैरह बनाए या बनाने होते होंगे। I don't remember that. तो वो सबसे अच्छी बात तो लगी।
Okay.
और जैसे कि मृणाल सर हो गए, सुदर्शन सर हो गए, इन लोगों को भी लाइव देखने का मौका हम लोग को नहीं मिला था, हमेशा हमेशा कैमरा पे ही देखे हैं, तो ये बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था यहाँ का।
अच्छा, अच्छा। ओके। Thank you, thank you.
It was a good experience though. Thank you.
Pratap, आपको, अ, ने रैंक 3 प्राप्त की थी UPSC के एग्जाम में, आप कुछ बताना भी चाहेंगे इस पूरे टेस्ट के एक्सपीरियंस के बारे में?
Okay, sure, sir. Actually, uh, the overall test was very good. So actually, basically, I learned from few things there, right? It was like kind of Uh, means you are preparing for UPSC, and before that, if you are giving these kind of tests, so it can give you overview, like how you can, within the time range, the difficulty to what I face so far. Like when we go to examinations and we don't know, like we have a limited, uh, time and we have to complete the test within the time range. So it can give you, uh, basically a kind of practice and overview how to complete the test within that time range. So I feel like this is, uh, kind of the best thing, and I think everybody should give this kind of test. So I participate actually whenever I find something on the website or somewhere, any kind of link, like somebody is, uh, doing this kind of things, I participate.
Thank you. Thank you.
Unacademy. Let's crack it.